आज भी बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे सत्संग्स हैं जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि गुरुजी किस तरह से अपनी प्रेजेंस फील कराते हैं और you know इतना प्यार देते हैं, इतना आपको पैम्पर करते हैं। मुझे तो बहुत करते हैं, <laughs> मुझे ऐसे फील होता है। आ, नहीं, सबको करते हैं गुरुजी प्यार और you know उनका लगाव सबके साथ एक अलग कनेक्शन होता है। हर संगत का गुरुजी के साथ अपना एक you know सबका वही गुरुजी कहते हैं ना डायरेक्ट कनेक्शन मेरे साथ बनाओ। सो, ऐसे ही मेरा और गुरुजी का तो बहुत ही अलग प्यारा वाला सबका ही है। बट पता नहीं मेरे लिए गुरुजी कुछ बहुत ज़्यादा स्पेशल है बहुत ज़्यादा स्पेशल। चलिए फिर मैं आपको अपना आज कहाँ से सत्संग स्टार्ट करूँ तो Guruji please help me out. So recently मैं अपने रिसेंट वाले सत्संग से स्टार्ट करती हूँ। कुछ दिन पहले ना I think two three days back मेरे uh, मेरी मम्मा के साथ ना मेरी ऐसी छोटी मोटी uh, कहते हैं नोक झोंक हो जाती है तो वो हो गया। तो मेरे ब्रदर है मेरा भाई वो बहुत ज़्यादा ना अपसेट हो गया हम दोनों की लड़ाई को देख के। सो, वो कहता मैंने ना खाना नहीं खाना। तो मैंने बोला नहीं जब तक तू नहीं खाएगा ना मैं नहीं खाने वाली हूँ। तो फिर क्या हुआ आ, मैं ऐसे गुरुजी से बात कर रही थी। मैंने बोला गुरुजी देखो अब आप इसको मनाओ मेरे भाई को जब तक ये नहीं खाएगा मैं नहीं खाने वाली हूँ खाना। तो ऐसे ही मैं गुरुजी के साथ बात कर रही थी एंड रात का टाइम था और मेरे को बहुत भूख लगी थी लिटरली बहुत भूख लग रही थी बट uh, मैं कुछ कर नहीं सकती थी क्योंकि मैंने बोला हुआ था कि जब तक मेरा भाई नहीं खाएगा खाना खाएगा ना तब तक मैं नहीं खाने वाली हूँ। इतने में क्या हुआ मैंने गुरुजी को ऐसे कहा कि गुरुजी अब तो आप आप अपनी बेटी का ख्याल ना आपने ही रखना है अब आप बताओ किस तरह से आप करोगे। तो गुरुजी ने क्या किया मैं ना एक शब्द सुन रही थी। शब्द सुनते सुनते ना आ, क्या हुआ एकदम से मैंने फेसबुक खोला और फेसबुक पे ना मुझे आ, एक सत्संग आंटी का मिला। उस सत्संग में you won't believe aunty ना आंटी ने अपना सत्संग शेयर किया और सत्संग में आंटी ने अराउंड सेवन टू एट टाइम्स भूख शब्द का ना इस्तेमाल किया कि जैसे संगत को सत्संग की भूख होती है आ, मतलब सेवा करने की भूख होती है आ, मतलब गुरुजी के साथ प्यार की भूख होती है। मतलब ऐसे उन्होंने ना बहुत कुछ अपने सत्संग में भूख वर्ड बहुत यूज़ किया। तो मैं ऐसे गुरुजी को बोल रही थी, मैं बोला, गुरुजी देखो, मैंने दोपहर का खाना खाया हुआ है और ये आंटी अभी तक ये अपना ये इसी सत्संग में इतनी बारी भूख का शब्द यूज़ किया है कि मेरे को तो बहुत वैसे ही बहुत ज़्यादा भूख लग रही है और ऊपर से तक भाई खाना भी नहीं खा रहा है। तो मुझे लगता है कि आज आप ये सत्संग सुनवा के मेरी भूख ना मिटा दोगे। You won't believe सच में वो फोर्टी मिनट्स का सत्संग था, मैंने पूरा सुना और जैसे ही सुना, सुनने के बाद मेरा पेट ऐसे भर गया जैसे मतलब मैंने खाना खा लिया है। और लिटरली गुरुजी ने उसे मेरा ऐसा ख्याल रखा कि मैंने दोपहर दोपहर के बाद मैंने कुछ भी नहीं खाया था और गुरुजी ने बस मेरी इतनी सी बात ऐसे सुन ली कि एक सत्संग सुनवा के मेरा you know मेरा पेट भर दिया और मैं इतने आराम से सो गई, सुबह भी आराम से उठी, बिल्कुल ऐसे लग ही नहीं रहा था कि जैसे मैंने खाना नहीं खाया। और ये है गुरुजी के इतने ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल वे कि, कि किस तरह से गुरुजी you know छोटी छोटी बातों का ख्याल रखते हैं। तो ऐसे मेरे साथ हुआ ये बहुत प्यारा सा एक छोटा सा सत्संग। फिर अब आप मैं आपको आ, बहुत संगत को पता है कि मतलब गुरुजी के साथ मैं किस तरह से कनेक्ट हुई थी। मेरी जर्नी गुरुजी के साथ 2018 में स्टार्ट हुआ था कि मैं गुरुजी से जुड़ी एक फेसबुक पेज के थ्रू ही जुड़ी थी और uh, मेरे को मतलब पॉजिटिविटी मिलती थी गुरुजी के साथ मतलब उनके मैसेजेस देख के बहुत पॉजिटिव फील फीलिंग आती थी और आ, आ, मतलब अच्छा लगता था। फिर गुरुजी मेरे ड्रीम में आए गुरुजी ने मुझे दर्शन दिए। एंड इन फैक्ट गुरुजी ने ना मुझे टू थाउज़ेंड सितंबर या अगस्त में I think dream दर्शन दिए थे। और जब वहाँ पे मुझे दर्शन मिले ना गुरुजी ने दिए तो मुझे मेरी लाइफ की प्रॉब्लम ना उन्होंने पहले ही बता दी थी कि मेरी लाइफ में क्या प्रॉब्लम आने वाली है। वो मुझे ड्रीम में ही पता चल चुका था। पर मैं सोचती थी कि वो मेरी ब्लेसिंग्स हैं मतलब गुरुजी मुझे ब्लेस करने आए हैं, क्योंकि फ़र्स्ट नई नई जुड़ी थी तो मुझे ज़्यादा कुछ नहीं पता था। और बस इतना अच्छा लगता था कि गुरुजी आए हैं मेरे ड्रीम में मुझे दर्शन देने के लिए। फिर हुआ ये कि और सच में जो ड्रीम में गुरुजी ने मुझे दिखाया रियलिटी में भी मेरे साथ वैसा ही हुआ। बट मीनवाइल गुरुजी ने मुझे इतना ब्लेस कर दिया, गुरुजी ने मुझे मेरा हाथ पकड़ के you know what उस प्रॉब्लम से मुझे ऐसे ही निकालते रहे हैं, निकालते रहे हैं कि पूरा साथ दिया है। मैं अपसेट होती थी या डिप्रेस होती थी तो गुरुजी मेरे को पॉजिटिव फील कराते थे, स्माइल कराते थे। एंड uh, मैं इतनी पॉजिटिव बन गई, इतनी पॉजिटिव बन गई कि मतलब आज अगर कोई भी मुझे बोलता है कि हाँ बस ये बिल्कुल पॉजिटिविटी की एक दुकान है।
मतलब लिटरली ऐसे सब कहते हैं कि गुरुजी ने इतनी पॉजिटिविटी बख्शी है कि आज जो मेरे अंदर है मैं सबको बांटने की कोशिश करती हूँ कि सबको you know वो पॉजिटिव वाइब्स दूँ, क्योंकि आज के टाइम में बहुत सारी नेगेटिविटी है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी, हर हर जगह देखो आपको नेगेटिविटी ही मिलेगी, इतनी नेगेटिव। एक सेकेंड होल्ड कीजिए, इतनी नेगेटिव, इतनी नेगेटिविटी मिलेगी। एक सेकेंड संगत जी, सॉरी सॉरी, मैं कहाँ थी, भूल गई। हाँ, दो मिनट, मैं भूल गई एक सेकेंड कि मैं क्या बोल रही थी। पॉजिटिविटी के बारे में, यस, मैं पॉजिटिविटी के बारे में बात कर रही थी कि गुरुजी ने मुझे इतना पॉजिटिव कर दिया और you know मेरी जर्नी इतनी स्मूथ बना दी। और uh, बस मैं गुरुजी के साथ बैठती हूँ, गुरुजी के साथ बातें करती हूँ और गुरुजी के साथ you know हर चीज़ गुरुजी के साथ सेलिब्रेट करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है वही हैं जो हर पल उन्होंने मेरा साथ दिया है, हर पल, आ, हर पल मुझे स्माइल कराया है। मैं जब अपसेट होती थी किसी ना किसी वे से मुझे बस you know हिम्मत देते थे, वापस से हिम्मत देते थे कि कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। यहाँ पे ना मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ। ज़्यादा मैं अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में तो बात नहीं करूँगी, ऑफ कोर्स, बिल्कुल भी नहीं, बट हाँ एक बात ज़रूर बताऊँगी कि you know मैंने ना गुरुजी से माँ गुरुजी पे मुझे विश्वास था कि गुरुजी ना सब ठीक करेंगे एंड uh, ठीक करेंगे इन द सेंस ठीक तो करते ही हैं वो, बिल्कुल हर चीज़ करते हैं, बट एक होता है ना हम मांगते हैं, तो मुझे पता था कि गुरुजी मेरी लाइफ में भी जो मैं गुरुजी को कह रही थी कि गुरुजी ऐसा करो ऐसा करो, एंड पूरा विश्वास था, मतलब विश्वास अभी भी है कि गुरुजी सब ठीक करते हैं। बट यही आप सबसे कहूँगी कि गुरुजी के आगे ना ज़िद ना करना, कभी भी मत करना, क्योंकि गुरुजी ना आ, आपकी आपकी सोच किस तरह से बदल देंगे ना आप भी नहीं जानते हो, बिल्कुल भी नहीं जानते, सच में। गुरुजी आ, मैं कुछ टाइम तक मांगती रही, मांगती नहीं रही, मतलब मेरे को विश्वास था गुरुजी जिस वे से मैं गुरुजी को बोल रही हूँ गुरुजी वैसा करेंगे, बट मेरे को समझ में आ गया अगर कुछ चीज़ आपके लिए सही नहीं है ना तो गुरुजी नहीं देंगे, बिल्कुल भी नहीं देंगे। सो प्लीज़ आप अपना दिमाग गुरुजी के आगे नहीं लगाना, बिल्कुल भी नहीं लगाना। लेट गुरुजी हैंडल, बिकॉज गुरुजी ने मुझे ऐसे भी ड्रीम दर्शन दिए जहाँ पे गुरुजी ने ना मुझे कहा कि you know मेरे को पहले ही दिखाया, मतलब मेरी लाइफ के बारे में गुरुजी ने मुझे ऑलरेडी पहले ही दिखाया, बहुत कुछ दिखा दिया था बट जब सेकंड टाइम गुरुजी मेरे ड्रीम दर्शन में आए, मैंने ना उनकी बात नहीं मानी। <laughs> मतलब मैं गुरुजी ने बस वो टाइम मुझे दिया समझने के लिए कि कोई बात नहीं, तू अभी नहीं मान रही है बट वक्त आएगा जब तू मानेगी। और आज मुझे ऐसा लगता है कि सच में जो गुरुजी ने मुझे सेकंड टाइम दिखाया, शायद वो सही था मेरे लिए। सो, गुरुजी ने ना मेरी बुद्धि पलट दी। ही चेंज्ड माय थॉट्स उन्होंने मेरे थॉट्स को बिल्कुल बदल दिया। और अब मैं नहीं ज़िद करती गुरुजी के आगे क्योंकि गुरुजी गुरुजी जानते हैं गुरुजी जो करेंगे बहुत अच्छा ही करेंगे मेरे लिए you know हम सबके लिए। सो, इसीलिए आप सबसे कह रही हूँ कि कभी गुरुजी के आगे ना ज़िद मत करना क्योंकि गुरुजी को पता है आपके लिए क्या सही है क्या नहीं। अगर आप उनकी बात नहीं मानोगे ना, गुरुजी को मनवाना आता है अपनी बात, बहुत अच्छे से मनवाना आता है। गुरुजी मतलब अपनी बात पूरी मनवा के रहते हैं। आप अगर मतलब क्योंकि हम एक होता है ना विश्वास, जब हमने अपनी पूरी डोर ज़िंदगी की गुरुजी के हाथ में छोड़ दिया है, सो हमें पूरा ये भी विश्वास रखता है कि गुरुजी संभाल लेंगे और गुरुजी बहुत अच्छा करेंगे हमारी लाइफ में। तो बस उसी ट्रस्ट के साथ हमें you know आगे बढ़ना है और अपनी ज़िंदगी की डोर उनके हाथ में दे दो और गुरुजी सब संभालेंगे, सब अच्छा करेंगे। सो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। गुरुजी कहते हैं ना, चिंता नहीं चिंतन करना चाहिए। तो इसीलिए बस आप चिंता उनके चरणों में रख दो और बस उनको याद करो, दिल से याद करो। And he is with you twenty four seven. मेरे साथ मतलब गुरुजी ऐसी प्रेजेंस अपनी फील कराते हैं, you know सच में twenty four seven I can feel his vibes कि वो मेरे पास हैं, हर पल मेरे साथ बैठे हैं। एंड uh, मेरे को जब भी कुछ मैं नेगेटिव uh, होती हूँ, मेरा ख्याल रखते हैं, इतना ख्याल रखते हैं कि सेकेंड विद इन ऐसे ऐसे चुटकी बजती है और मेरे को आंसर मिल जाता है। मतलब it is like that. So मतलब ऐसा है गुरुजी के साथ। एंड सॉरी uh, संगत जी, मैं ना अभी कमेंट्स नहीं पढ़ रही, बट uh, अभी जो भी नए नए uh, संगत जी जुड़ी हैं उन सबको मेरी तरफ से जय गुरु जी। uh, uh, और uh, गुरु जी की तरफ से ढेर सारा प्यार आप सबको। और कमेंट्स मैं ना अभी इसलिए नहीं देख रही क्योंकि ना ऐसे डाइवर्ट होता है, तो मैं अभी ना सिर्फ गुरु जी को देख के बोली जा रही हूँ। सो होप आप ये चीज़ माइंड मत करना कि मैं रिप्लाई नहीं कर रही, बट सबको दिल से जय गुरु जी।
So coming back to my satsangs, अब सत्संग मैं आपको सुनाती हूँ लास्ट आई थिंक 2019 का है या। हम लोग ना ऐसे मेरे पापा साईं बाबा जी को बहुत मानते हैं। तो ना हम हमने ना वैसी मेरे पापा ना कभी शिरडी नहीं गए। सो, मैंने ना अपनी आ, क्या बोलते हैं मैंने पापा को वैसे ही बोला कि पापा आप ना शिरडी जाने के लिए ना बुक कर लो टिकट्स कि अभी चले जाओ फिर पता नहीं आप हर बार ही सोचते हो जाऊंगा जाऊंगा पर लेकिन आप जाते ही नहीं हो। तो क्योंकि हम सब फैमिली में हम सब जा चुके हैं। आई uh, थिंक मैं तो दो तीन बारी हुआ ही हूँ शिरडी पर लेकिन पापा एक बारी भी नहीं गए। एंड uh, पापा वाज द ओनली वन जो स्टार्टिंग में you know Shirdi Sai मंदिर जाते थे और uh, सबको उन्होंने कनेक्ट कराया बाबा से। सो, गुरु मतलब गुरुजी ने गुरुजी कह रही हूँ साईं बाबा जी ने पापा को बुलाया नहीं अब तक शिरडी। सो, तब ना 2000 uh, ये है अगस्त एंड की बात है ट्वेंटी नाइन्थ ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त या थर्टीएथ अगस्त शायद। हाँ ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त की बात है। तो मेरे मैंने पापा को बोला अपना टिकट बुक करा लो। अब ना तो मेरे पापा कहते हैं अच्छा तू भी चल साथ में। मैंने बोला नहीं नहीं मैंने नहीं जाना क्योंकि मेरी सिस्टर की वेडिंग आनी थी। तो मैंने बोला कि ना आप ना ऐसा करो एरन को ले जाओ मेरे मेरे ब्रदर को। तो फिर इन्होंने ना हमने फटाफट पापा और मेरे भाई की टिकट बुक करा दी बाय एयर फर्स्ट सितंबर की बुक कराई और थर्ड की वापसी थी। सो मीनवाइल हमने ट्रेन की टिकट्स भी बुक कराई चंडीगढ़ से you know Delhi शताब्दी। तो वो संडे की थी फर्स्ट हाँ फर्स्ट सितंबर की। तो अगले दिन क्या हुआ मेरे पापा कहते आ, मेरे पापा कहते कि ना नहीं तू भी चल साथ में तू भी चल। मैंने बोला कि ना पापा मैं मैं रहने दो मैंने नहीं जाना आप चले जाओ आप दोनों मैं नैना के साथ ना शॉपिंग करा दूंगी। तो थोड़ा बहुत हमने शादी की शॉपिंग करनी थी। तो फिर क्या हुआ कि ना मेरे आ, पापा कहते नहीं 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 तू भी चल तू भी साथ में चल। तो मैंने बोला चलो ठीक है मेरा क्या जा रहा है मेरे को वापस से दर, बाबा का बुलावा आ रहा है तो मैं भी चलती हूँ। तो हम लोग गए और मेरी भी टिकट बुक्स होगी। जब मेरी टिकट बुक होगी ना तो ऑफकोर्स शताब्दी की तो हमारी जो टिकट्स बुक हुई मतलब अलग अलग हुई आ, क्योंकि मेरी बाद में हुई थी आ, टिकट बुक। फिर क्या हुआ मैंने ना एक सत्संग पढ़ा था और सुना भी था ऐसे। उस सत्संग में ये था कि गुरुजी को अगर कभी भी आप साथ लेकर जाओ ना तो गुरुजी अपनी जब भी मतलब जैसे अगर प्लेन में जा रहे हो या बस में जा रहे हो या ट्रेन में जा रहे हो तो गुरुजी ना अपनी साथ वाली जो सीट होती है ना वो मतलब ऐसे रिजर्व रखते हैं अपने लिए। मैंने ना ये ऐसा सत्संग पढ़ा भी था और सत्संग सुना भी था। तो मैंने गुरुजी को बोला गुरुजी अच्छा ऐसा भी होता है तो आप मुझे भी ऐसे अपनी प्रेजेंस फील कराना। फिर मैंने ऐसा गुरुजी को कहा। फिर क्या हुआ कि गुरुजी कि मैं गुरुजी का स्वरूप ना अपने साथ ले गई, छोटा पॉकेट स्वरूप अपने साथ ले गई। मैंने बोला, गुरुजी आप भी हमारे साथ चलो शिरडी। तो मैंने गुरुजी का स्वरूप अपने बैग में रख लिया और जब हम बैठे मतलब ट्रेन में बैठे, वो ट्रेन ना इतनी ज़्यादा फुल थी मतलब संडे का दिन था तो वो फुल थी ट्रेन। और जिस कोच में हम थे ना तो मेरे और मेरे ब्रदर की सीट साथ में थी और जो दूसरी एक जो पा जिस कोच में पापा बैठे थे वो दूसरा कोच था। You won't believe क्या हुआ आ, मेरे जीजू हैं उनके कोई नोन में था तो उनको पता चला कि हम वैसे ट्रैवल कर रहे हैं तो वो वैसे ही हमसे मिलने आए और जब मिलने आए तो उन्होंने ना बोला कि ना आ, आपको पता है आ, आप आप ऐसे जा रहे हो तो कोई बात नहीं हम आप तीनों को ना इकट्ठे शिफ्ट कर देते हैं। तो हुआ ये उन्होंने ना पापा को भी हमारे यहाँ पे हमारे वाले कोच में शिफ्ट कर दिया। और ऐसे पता नहीं क्या शिफ्टिंग ऐसी हुई कि जो हमारी वाली एक सीट थी ना वो एक एक्स्ट्रा खाली हो गई। जो पूरा कोच भरा हुआ था वो पता नहीं एक सीट कैसे खाली होगी। मतलब मेरे को हैरानगी हुई कि वाह गुरुजी आप भी बैठे हो आपकी सीट भी है। तो हम चारों की सीट थी, गुरुजी मेरी पापा और मेरे भाई की। फिर उसके बाद क्या हुआ, हम लोग ना गए वहाँ पे आ, क्या प्लेन में बैठे। प्लेन में जब बैठे ना तो मतलब मैंने बोला अच्छा गुरुजी आपने शुक्राना आपका कि आपने तो मुझे अपनी प्रेजेंस फील कराई है, तो अब मुझे नहीं पता था कि आगे प्लेन में भी ऐसा कुछ होने वाला है। हम प्लेन में बैठे, प्लेन में वहाँ पे बैठे, इतना मतलब वो फ्लाइट एकदम फुल थी और अचानक से जहाँ पे मैं बैठी हूँ हमारी वाले रो में मतलब बिल्कुल साथ वाली सीट खाली। ये कैसे गुरुजी ने अपनी प्रेजेंस फिर फिर फील कराई कि तुम्हारे साथ मैं भी हूँ और मैंने भी अपनी सीट तुम्हारे साथ रिजर्व करके रखी हुई है। चलो फिर हम शिरडी पहुँचे, बहुत अच्छा लगा और इतने सुंदर दर्शन हुए, हमने आरती अटेंड की बिल्कुल आगे, इतना मज़ा आया, बहुत अच्छा था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि वहाँ पे मेरे पापा के ना चोट भी लग गई थी, तो चलो वो तो गुरुजी ने I think बाबा ने छोटे में पापा का कष्ट काट दिया, क्योंकि पापा शुगर पेशेंट हैं, डायबिटिक है, तो और बीपी प्रॉब्लम भी रहती है, तो गुरुजी ने उनका कष्ट छोटे में काट दिया। तो फिर ऐसे जब हमारा वापसी का हुआ ना सीन थर्ड को, हम ना हम बैठे, हम शिरडी वाले एयरपोर्ट पे गए, वहाँ बैठे, देखा इतना ज़्यादा रश, बहुत ज़्यादा फुल थी, फुल थी बिल्कुल प्लेन फ्लाइट मतलब फुल था। फिर क्या हुआ जब हम वहाँ बैठे, you won't believe, फिर से गुरुजी ने अपनी प्रेजेंस फील कराई और वहाँ पे जो मेरे साथ वाली सीट थी वो फिर खाली थी।
मतलब बाकी सारी जगह फुल था और सिर्फ मेरे साथ वाली सीट खाली थी। कैसे हो सकता है? मेरा शुक्राना गुरुजी, आप ऑफ कोर्स जब शिरडी साथ गए हैं तो वापस भी तो साथ में ही आएंगे। गुरुजी ने तब अपनी प्रेजेंस फील कराई। फिर उसके बाद हम रेलवे स्टेशन पे पहुंचे क्योंकि वापसी थी चंडीगढ़ की। तो रेलवे स्टेशन पे उस दिन गुरुजी ने अपना पूरा कोच ही हमारे लिए खाली कर दिया था, ऑलमोस्ट लाइक कि बहुत जिस कोच में हम बैठे थे वो वाला कोच ऑलमोस्ट खाली था, बाकी सारा फुल था। सो ये शुक्राना गुरुजी का अनंतम अनंतम शुक्राना कि गुरुजी किस तरह से अपनी प्रेजेंस फील कराते हैं। और अ, मैंने तो जब ये रीड किया था, मैंने बहुत टाइम पहले ये रीड किया था एक सत्संग, और एक वैसे यूट्यूब पे सुना था कि ऐसा होता है, और अ, मुझे नहीं पता था कि सच में मेरे साथ ऐसा होगा और मैं एक्सपीरियंस करूँगी। सो गुरुजी ने अपनी प्रेजेंस फील कराई और अ, बस शुक्राना गुरुजी का। और ऐसे बहुत छोटे छोटे बहुत प्यारे प्यारे सत्संग्स हुए। आ, अभी रिसेंटली का आपको मैं बताती हूँ। एक ना आ, अभी कुछ दिन पहले की बात है, मेरी सिस्टर आई हुई थी और हम लोग ना आ, ऐसे हमारा मन था कि ना शॉपिंग करने चलते हैं। अ, तो हम शॉपिंग करने गए सेक्टर सेवनटीन में। तो वहाँ पे जब हम गए ना तो अ, ऐसी मेरी सिस्टर कहती है आज ना डोसा खाने का बहुत मन कर रहा है। मैंने बोला हाँ काफ़ी टाइम हो गया हमने खाया नहीं, क्योंकि हम ना वहाँ पे इंडियन कॉफ़ी हाउस है तो हम वहाँ पे डोसा खाने जाते हैं। तो जब हम गए तो क्या हुआ कि गुरुजी अ, गुरुजी को मैं जब भी घर से जाती हूँ तो मैं ये बोलती हूँ गुरुजी साथ चलो हमारे। फिर अ, वहाँ पे हमने शॉपिंग भी कर ली और हम ना इंडियन कॉफ़ी हाउस चले गए, वहाँ बैठ गए। और अ, क्या हुआ वहाँ पे <laughs> मतलब ये बहुत अमेजिंग है। हम वहाँ पे बैठे, जनरली आप किसी भी रेस्टोरेंट में जाओगे आपको you know कोई भी वेटर आएगा तो जितने कस्टमर जितने you know बैठ कस्टमर्स होते हैं आप उतने ही मतलब ग्लासेस ऑफ वाटर लेकर आते हैं, है ना, ये वेटर्स। सो क्योंकि हमारा खुद का रेस्टोरेंट है तो ऐसे ही होता है जनरली, कहीं पे भी जाओ तो ऐसे ही होएगा। तो उस दिन भी क्या हुआ, हम लोग तीन जाने थे, मैं, मम्मा और मेरी सिस्टर। तो हम तीनों जाके वहाँ बैठ के और ऐसे ही हमने गुरुजी को बोला गुरुजी आप भी बैठो। तो गुरुजी मतलब ऐसे मैंने तो मन से गुरुजी को ऐसे बोला। और फिर एक सेकेंड क्या बोला है पुनीत अंकल कह रहे डांस वाला सत्संग भी सुनाना। ओके अंकल, जय गुरुजी, जय गुरुजी, ज़रूर सुनाएंगे। जय गुरुजी पायल। हम्म। आ, मैं क्या बोल रही थी, शिट भूल गई मैं। दो मिनट दो मिनट। आ, हाँ ग्लासेस ऑफ वाटर। तो हम ना वहाँ पे बैठी, मैं आ, मतलब हम हम बैठे और मैंने गुरुजी को बोला गुरुजी आप भी बैठो। तो गुरुजी बैठे वहाँ पे और बैठे, मतलब मैं हम मन से तो एक्सपीरियंस कर रहे थे पर लेकिन वहाँ पे थोड़ी किसी को पता था कि हमने ऐसा कहा है। वहाँ पे अचानक क्या हुआ, वेटर आए, वेटर आए और उसने चार ग्लासेस ऑफ वाटर रखे, फोर ग्लासेस ऑफ वाटर उन्होंने हमारे आ, मतलब टेबल पे रखे। तो मेरी सिस्टर सडनली मुझे कहती कि तूने देखा है यहाँ पे वेटर ने चार ग्लास रखे हैं पानी के। मैंने बोला चार ग्लास? मैंने बोला हाँ एक गुरुजी का है ना ग्लास इसलिए। तो उसको ने, आ, उनको ना उनको तो नहीं पता होगा पर लेकिन गुरुजी ने क्या पता अपनी प्रेजेंस फील कराई हो। तो उन्हों उसने चार ग्लास रख दिए पानी के। एंड इतने में क्या हुआ कि मैं ऐसे गुरुजी को बोल रही हूँ और कि ये तो गुरुजी का जल प्रसाद है, तो हमने वो जल प्रसाद समझ के पिया। एंड इतने में जब मैं ये बात बोल रही थी, इतनी तेज़ you know ऐसे ऐसे लग रहा था जैसे हमारे ऊपर ना गुरु फूलों की बारिश हो रही है, मतलब रोजेस की इतनी तेज़ फ्रेगरेंस थी और वो दो तीन मिनट तक कॉन्टीन्यूसली आई। और उस टाइम उस उस जगह से कोई भी नहीं गया था, कोई भी नहीं। तो गुरुजी के देखो कितने अमेजिंग वेज हैं मतलब ब्लेस करने के, कि मतलब आ, मतलब गुरुजी ने उस दिन एहसास कराया कि सिर्फ तुम तीनों नहीं आए हो डोसा खाने, डोसा खाने में मैं भी आया हूँ यहाँ पे। तो गुरुजी ने रोजेस की वो जो फ्रेगरेंस थी वो जो दो तीन मिनट तक आई और वो चार ग्लासेस ऑफ वाटर जो थे वो क्यों रखे गए थे, क्योंकि वहाँ पे गुरुजी थे और गुरुजी हमारे साथ उस दिन उन्होंने हमारे साथ डोसा पार्टी की एक तरह से। तो शुक्राना गुरुजी का, बहुत बहुत शुक्राना, कितने प्यारे प्यारे वो सत्संग करते हैं हमारे साथ। एंड अब मैं आपको कौन सा सत्संग सुनाऊँ? ओके, मैं अपने ना डॉग का सत्संग सुनाती हूँ, रोमियो का सत्संग। मेरा डॉग अब तो वो नहीं है, मतलब अब वो गुरु जी के चरणों में है, बट ये कुछ टाइम पहले की बात है, नवंबर I think thirty first October को ना मेरा बर्थडे होता है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को। तो मैंने ना पता नहीं इस बार मेरे मन में आया कि मैं ना सत्संग रखूँगी, इस बार मुझे अपना बर्थडे ना गुरुजी के साथ मनाना है और किसी के साथ नहीं मनाना है, मैं बस गुरुजी के साथ मनाऊंगी। सो मैंने अपनी फ्रेंड्स को भी इनवाइट किया, मैंने बोला कि तुम आओ गुरुजी की ब्लेसिंग्स लो और ऐसे करके। तो मेरी फ्रेंड्स भी आई एंड uh, हमने गुरुजी का घर में सत्संग किया। ज़्यादा संगत नहीं थी हमारी, जैसे हमारी जॉइंट फैमिली है तो हम फैमिली मेम्बर्स थे और मेरी कुछ फ्रेंड्स थे और हम लोगों ने सत्संग किया। सत्संग करने के बाद you know सबको ब्लेसिंग्स भी मिली। एंड जनरली आपको बताऊँ, तब मेरा जो डॉग था, मेरा रोमियो रोमियो हमारा गोल्डन लैब्रा था। एंड uh, क्या ही बताऊँ मतलब I don't know मैं थोड़ी इमोशनल हो जाऊँगी रोमियो को याद करके। रोमियो को ना बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी, बहुत ज़्यादा। बहुत टाइम I think बहुत टाइम पहले उसको कुछ प्रॉब्लम थी, पर हमने डॉक्टर को दिखाया था and he was like normal जैसे you know बीमार होते हैं डॉग्स मतलब फीवर या ये आप ये लगा लो तो वो इंजेक्शन लगा तो वो थोड़ा बेटर फील करता है, ऐसा कुछ इतनी कोई सीरियस वाली बीमारी नहीं थी। बट हमें नहीं पता होता है, पता है जब भी घर में कोई सत्संग होता है ना, उस सत्संग के पीछे कोई गुरुजी बहुत बड़ा कल्याण करते हैं और ये मैंने महसूस किया है, लिटरली मैंने महसूस किया है। आ, जब सॉरी जब ना आ, रोमियो आ, उस दिन जब सत्संग हुआ तो रोमियो सबसे पहले आके ना आगे बैठ जाता था गुरुजी के पास कि अभी तुम आए नहीं, बाहर गुरुजी बैठे हैं। मतलब वो ना भौंकने लगता था कि अभी तो सब अंदर तैयार हो रहे हैं, बाहर क्यों नहीं आए, और वो सबसे पहले गुरुजी के पास बैठ जाता था। एंड जब वो बैठता था फिर उसके बाद हमें नहीं पता था कि you know what, उसके दो तीन दिन के बाद ना उसकी तबीयत काफ़ी ख़राब होने लगी। अम, उसके यूरिन में ना ब्लड आने लग गया, ब्लड आता था। हमने डॉक्टर को दिखाया, हमने टेस्ट कराए और हमें और हमने ना गुरुजी को पता नहीं, हमारा रैंडमली मेरे हमारे मुंह से निकला था कि गुरुजी कि ना आप ना दिवाली मना के जाओगे, अभी नहीं हम आपकी गद्दी को बढ़ाएंगे। तो हमने ऐसे बोला एंड गुरुजी ने मतलब गुरुजी तो जानी जान है, उनको पता है ना कि मतलब उन्होंने ब्लेस करना था रोमियो को। I am sorry. हाँ, रोमियो आ, बस गुरुजी के पास बैठता था बहुत ज़्यादा और आ, हमने ऐसे ही कहा था कि दिवाली तक गुरुजी आप यहीं पे बैठोगे। आ, हमें उसका टेस्ट पता चला कि उसकी टेस्ट बहुत ख़राब आए हैं और टेस्ट में पता चला उसकी लिवर ख़राब है, उसके मतलब किडनीज़ ख़राब है, दोनों किडनीज़ ख़राब है एंड उसको तो इतनी सीरियस प्रॉब्लम थी, बहुत ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम थी उसको और बेचारा बहुत तकलीफ़ में था, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था। पर गुरुजी ने उसको संभाला, गुरुजी ने उसको बहुत ज़्यादा संभाला। आ, वो गुरुजी के पास बैठता था और वो you know what, जब उस टाइम पे ऐसे हुआ ना, हमारे मन में बस एक ही थॉट आया कि गुरुजी आप अब कहीं नहीं जाओगे जब तक आ, रोमियो ठीक नहीं हो जाता। हमने ऐसे बोला गुरुजी को और गुरुजी बैठे हुई तब तक बैठे जब तक रोमियो का उन्होंने you know Guru Romeo का सारा ट्रीटमेंट गुरुजी के दरबार में हुआ। उसको ग्लूकोज लगता था। आ, ग्लूकोज चढ़ता था उसको, वो भी दरबार में लगता था। और मैं जो शाम को मैं वो पार्टी करती हूँ, वॉच पार्टी करती हूँ, वो वॉच पार्टी में मतलब जो सत्संग शाम को करती हूँ वो मैंने दरबार में ही तब मैं बैठ के करती थी। एंड आप यकीन नहीं मानोगे, वो वो बच्चा इतना तकलीफ़ में था, बट वो मेरे साथ बैठ के, वो मेरा सत्संग पार्टनर था एक्चुअली। इतना ज़्यादा सत्संग, मतलब मैं बैठती थी, वो मेरे साथ बैठ के सारा सत्संग सुनता था। गुरुजी के पास, you know, गुरुजी के चरणों में वो सोता था। एंड uh, गुरुजी ने उसको इतना ज़्यादा ब्लेस किया, इतना ज़्यादा ब्लेस किया कि जो उसके, आप ये लगा लो, उसकी जो टेस्ट uh, कराए थे ना, उसके टेस्ट थे, uh, उसके अंदर कुछ I don't know, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, uh, वो यूनिट ना डॉग्स में अराउंड एटीन, एट टू नाइनटीन के बीच में होनी चाहिए, वो उसका वन नाइन्टी समथिंग था, वन नाइन्टी, जो एट से नाइनटीन के बीच में होना चाहिए वो वन नाइन्टी था। एंड वो चीज़ उसकी कम हो ही नहीं रही थी गुरु, मतलब आप ये लगा लो, बट फिर भी वो बच्चा मतलब रोता नहीं था, वो खाना नहीं खाता था, पर हम उसको जल प्रसाद देते थे। एंड वो इतना <laughs> कह रहे हैं ना, गुरुजी का लॉकेट प्रसाद भी मिलना बहुत किस्मत से मिलता है। वो हमारा रोमियो इतना बच्चा ब्लेस्ड कि मतलब उसने, हमने उसको गुरुजी का लॉकेट पहनाया है ना, लॉकेट पहनाया, उसको चंदन की टीके की मैं वो सेवा करती थी, गुरुजी को लगाती थी। लगाने के बाद गुरुजी को मतलब मैं आ, लगाने के बाद उसको लगाती थी, जहाँ जहाँ उसकी you know kidneys वाली साइड जहाँ जहाँ उसको तकलीफ़ होती थी मैं उसको लगाती थी। पर वो वो कुछ नहीं बोलता था, वो बहुत शांत था, वो बस गुरबानी सुनता था, वो पाठ सुनता था, शब्द सुनता था। जब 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 मतलब आप, मैं आपको बता रही हूँ, वो इतना किस्म, कहते हैं गुरु बहुत किस्मत से मिलता है। और मैं आपको सच बात बोल रही हूँ, इतने सारी दुनिया में डॉग्स हैं, बट मैं, मेरे को लगता है रोमियो बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड है कि गुरुजी ने उसको चुना अपने लिए और मतलब मतलब अपनी संगत में जोड़ा, और वो बच्चा खुद मतलब उनके चरणों में सोता था। और जब गुरुजी को लगा कि ना <laughs> उसकी तकलीफ़ कुछ ज़्यादा ही है, तो गुरुजी ने उसको अपने पास ही बुला लिया। एंड बट हमें पता है गुरुजी ने उसका एहसास भी हमें कराया, हमें ड्रीम में हमें महसूस कराया कि uh, मेरे को दर्शन भी गुरुजी ने अपने चोले में दिए कि गुरुजी के पास ही है रोमियो। और ड्रीम में आया कि गुरु <laughs> रोमियो गुरुजी के पास ना ऐसे गोल गोल ऐसे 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 घूम रहा है। और uh, बस गुरुजी वो सत्संग हमारे घर इसलिए होना था क्योंकि हमारा रोमियो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था, इतना तकलीफ़ में था, पर गुरुजी ने उसको पार लगाना था, गुरुजी ने उसको मुक्ति देनी थी, गुरुजी ने उसको ब्लेसिंग्स देनी थी। एंड वो गुरुजी के बस और करीब, you know, अब वो जहाँ वो बस गुरुजी के चरणों में हमें इतना पता है।
सो, इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी है बट डेफिनेटली येस हम उसको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं बहुत ज़्यादा। क्योंकि सच में मैं आज भी अगर मैं बोलूँ ना तो मेरा मतलब हमारे घर में जब भी कोई कहीं पे भी किसी रूम में भी शब्द या पाठ चलता था ना तो वो आके बैठता था वो सुनता था। सो, ये देखो ना कितने डॉग्स हैं सबको नहीं सुनने को मिलता। बट येस गुरुजी ने उसको अपनी शरण में लिया है सो वो ब्लेसिंग्स गुरुजी ने दी उसको। तो शुक्राना बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का कि इतना हमें ब्लेस किया हमारे रोमियो को ब्लेस किया हमें अपने आ, सेवा में लगाए रखा। बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी बहुत बहुत शुक्राना। बहुत ज़्यादा इमोशनल है I know मैं थोड़ा सॉरी मैं बीच में इमोशनल हो गई थी क्योंकि पता नहीं वो हमारे घर का ना सबसे छोटा बच्चा सबसे छोटा बच्चा आज भी घर उसके बिना ना बहुत खाली लगता है बहुत खाली। आ, बस क्या ही बोलूँ मैं इतना पता है कि ये जो पीछे बैठे हैं ना इनके पास है। सो बस इसी चीज़ की खुशी है और हम सबने भी इन्हीं के पास जाना है सो गुरुजी सब पर मेहर करें सब पर बहुत बहुत मेहर करें। चलिए मैं और सत्संग कौन से आपको सुनाऊं? और कौन सा सत्संग? ओके ये ना हाँ अभी पुनीत अंकल ने भी यहाँ पे सत्संग के बारे में एक लिखा था कि आप वो शुक्राना वाला वो सुनाना डांस वाला। आ, ये ना कुछ टाइम पहले की बात है। जब मेरा फ़र्स्ट सत्संग हुआ था ना थर्टीन ऑफ़ दिसंबर को उस दिन क्या हुआ कि सत्संग बहुत अच्छे से हो गया। मेरे को मतलब ऐसे सबने मैसेज किया कि बहुत अच्छा सत्संग था बहुत अच्छा लगा। मैंने बोला बस शुक्राना गुरु जी का। और हुआ ये कि आ, रात को ना बस हम लाइव सुनते हैं स्वाति आंटी का वो आते हैं उस पर इंस्टाग्राम पे। सो, हम ना वो सुन रहे थे सत्संग और सत उन्होंने ना कुछ डांस वाले भजन लगाए थे। एक लगाया था कमली लगाया था और एक और भी लगाया था जुगनी लगाया था शायद आ, याद नहीं। पर मैं ना इतनी खुश हो गई थी वो सॉन्ग सुन के तो मेरा ऐसे ही मेरे मन में आया। मैंने बोला गुरुजी अरे मेरा भी मन कर रहा है मैं ना आपके लिए डांस करूँ और ऐसे करके <laughs> डांस करूँ। तो मतलब पर मैं किसी को तो नहीं दिखा सकती अपना डांस ऐसे ना कि क्योंकि मेरे को तो सिर्फ़ आपके लिए करना है। मैंने ऐसी गुरुजी को बात बोली। And out of nowhere थोड़े टाइम में जब सत्संग ख़त्म हुआ तो पुनीत अंकल का मैसेज आया कि जय गुरुजी आंटी और फिर अंकल ने बोला मुझे कि ना सत्संग बहुत सत्संग बहुत अच्छा था और गुरुजी की तरफ़ से ना आपके लिए शुक्राना गिफ्ट।
मैं बोला शुक्राना गिफ्ट? वो आ, क्या शुक्राना गिफ्ट? तो उन्होंने बताया कि उनका अपकमिंग एक भजन आ रहा है आ, जा ऐश करके आ, जा ऐश कर करके आ रहा है भजन। तो कहते गुरुजी ने कहा कि मतलब कि मुझे भी इंक्लूड करना है उसमें। एंड uh, मैंने सोचा यार मतलब अभी जस्ट फाइव मिनट्स पहले मैं गुरुजी को बोल रही थी कि गुरुजी मुझे आपके लिए डांस करना है, आपके लिए डांस करना है, आपके लिए डांस करना है, मैं आपके साथ डांस करना चाहती हूँ। मतलब सच में गुरुजी किस तरह से सुनते हैं, अमेजिंग वे। और गुरुजी ने उसे मेरे को शुक्राना गिफ्ट दिया। तो फिर अंकल ने बोला कि नहीं आप ऐसे वीडियो भेजना, तो मैंने उनको बना के ऐसे, वो गलती से रिज्यूम हो गया था, ओके पॉज हो गया था। Coming back to the satsang, so ऐसे ही मुझे शुक्राना गिफ्ट उसी दिन मिल गया। देखो जिस दिन पहले दिन सत्संग किया उसी दिन गुरुजी ने मुझे गिफ्ट दे दिया। तो बहुत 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 ज़्यादा शुक्राना गुरुजी का। एंड पुनीत अंकल आपका भी कि गुरुजी ने आपके थ्रू मुझे वो ब्लेसिंग भेजी। <laughs> सो बहुत बहुत ज़्यादा शुक्राना। और मेरी विश भी पूरी होगी एक्चुअली, गुरुजी ने विश भी मेरी पूरी कर दी। गुरु गुरुजी के साथ डांस किया मैंने, बिल्कुल। <laughs> एंड uh, बस ये एक छोटा सा शुक्राना सत्संग था जो उस दिन मुझे मिला। बाकी और और कौन से बहुत सारे सत्संग एक्चुअली, कौन सुनाऊँ मेरे को ना, एक तो बहुत सारे सत्संग है याद भी नहीं आ रहे हैं। ओके ओके हाँ मुझे याद आ गया, याद आ गया। एक सत्संग ना मेरी आ, सिस्टर है उसकी दादी का है, मतलब दा, आ, जो दादी सास है ना उनका है। तो दादी का सत्संग ये था कि अभी कुछ टाइम पहले वो मानसा में रहते हैं, तो दादी काफ़ी ना बीमार चल रहे थे। सडनली ना उनको जॉन्डिस हो गया था और उनको डाइजेशन में भी दिक्कत परेशानी बहुत हो रही थी। और आ, मतलब मेरी सिस्टर ने कहा कि ना आप लोग चंडीगढ़ आ जाओ, हम ना पीजीआई में दिखाते हैं। तो पीजीआई में दिखाया, उनके टेस्ट वेस्ट हुए, तो डाउट हो रहा था कैंसर का कि उनको जैसे कैंसर है पैंक्रियाज में। एंड uh, बहुत परेशानी वाला टाइम तो था ही। तो बस ये था कि हमें गुरुजी पे तो पूरा भरोसा था ही। तो हुआ ये उस टाइम पे कि मेरी आ, जो सिस्टर है ना, हम ना दादी को गुरुजी के बारे में बता रहे थे कि ऐसे मतलब गुरुजी हैं, गुरुजी ब्लेस करते हैं। एंड दादी ना जपजी साहिब का पाठ बहुत करते हैं, मतलब वो जपजी साहिब का पाठ करते हैं, बाकी नहीं वो इतना मतलब बस वो पाठ ज़रूर करते हैं। सो, उन्होंने हमने जब उनको बताया तो वो बस मत्था टेक लेते थे, सच इतना मानते नहीं थे कि मतलब गुरुजी को। फिर क्या हुआ कि आ, दादी को ना एक दिन ड्रीम आया, ड्रीम दर्शन हुआ। उस ड्रीम दर्शन में आ, उनको एक ना वो बताते हैं कि वो और मेरी सिस्टर नैना वो लोग गए एक सत्संग में और सत्संग में जब वो गए ना तो दादी मेरी सिस्टर को कहती है ड्रीम में कि ना जा प्रसाद ले ले। तो मेरी वो ना मेरी सिस्टर कहती नहीं नहीं ये सबके लिए बाकी सबको बांट रहे हैं हम नहीं लेंगे। तो मेरी दा, वो दादी कहती कि नहीं नहीं जा ये प्रसाद है तो जाके ले ले। तो वो प्रसाद लेकर आई और फिर सत्संग से जब वो बाहर निकले, जब बाहर निकले तो ना उनको एक अंकल मिले, वो बॉल्ड थे एंड बहुत ही ज़्यादा नूर था उनके फेस पे। जब इतना नूर था और वो उन्होंने ना डॉक्टर का कोट पहना हुआ था और मतलब वो आ, बाहर ही खड़े हुए थे। तो उन्होंने ना दादी से पूछा कि और दादी का नाम है कृष्णा, तो उन्होंने बोला और पहने की हाल चाल है? तो दादी कहती मैं ठीक हूँ, तुसी सुनाओ। तो वो कहते मैं भी ठीक, और होर तेरा ऑपरेशन हो गया? तो दादी कहती नहीं मेरा ऑपरेशन नहीं होया। सो वो जो डॉक्टर थे ना तो वो कहते मेरा हो गया, बड़ा ही औखा ऑपरेशन सी, बट पहले तेरा नहीं होगा। उन्होंने ना पंजाबी में उनको ये बात बोली कि तेरा नहीं होगा, मेरा हुआ, पर बहुत मुश्किल ऑपरेशन था। एंड जब ये बात हुई तो दादी ने ना, और कहते हाँ उन्होंने एक और बात बोली कि ना एले मौसमी खा, मौसमी खा था, हाँ मौसमी खा, आ, नहीं मौसमी नहीं सॉरी कीनू खा, हाँ कीनू खा, तेरा ऑपरेशन नहीं होएगा। ऐसे उनको उनको सपने में उन्होंने कहा। फिर ना दादी उठी तो दादी ने ये बात ना वैसी मेरी सिस्टर को बताई। तो जब उसे मेरे को बताई ना तो मैंने बोला वो तो गुरुजी थे, तो दादी का ऑपरेशन तो नहीं होएगा, अगर गुरुजी ने बोला नहीं होगा तो नहीं होएगा। एंड मीन जो दादी का वो था ना एंडोस्कोपी बहुत बार हो चुकी थी, तीन बारी उनकी एंडोस्कोपी हुई है। सो बहुत पेनफुल होता है, बहुत मुश्किल भी होता है, बट वो जो थे उनके कर्म I think उसी में उन्होंने काट दिए। एंड बाद में उनको टेस्ट कराया, जब टेस्ट कराया तो डॉक्टर ने बोला कि ना हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कैंसर नहीं है, पहले उन्होंने ये कहा। फिर कहते हमें, फिर कुछ टाइम के बाद उन्होंने आ, फिर से टेस्ट और कराए तो उसमें पता चला कि कैंसर है, पर लेकिन अब फिर जब ट्रीटमेंट की बारी आई ना तो उन्होंने बोला कि उनकी एज इतनी है कि ना इनका इनका ऑपरेशन नहीं हम कर सकते क्योंकि बहुत मुश्किल होएगा, ऑपरेशन नहीं होएगा और कीमोज भी नहीं होंगी।
एंड देखो गुरुजी की बात सच्ची होगी कि ना उनकी सर्जरी नहीं हो रही, है ना? और उनको सिर्फ कहते हैं कि आपको मेडिसिन्स देंगे, मेडिसिन्स ही खानी है। और उसके बाद क्या हुआ कि गुरुजी ने उनसे अपनी चरणों की सेवा ली। चरणों की सेवा कैसे ली? मैंने ना ऐसी अभी विंटर्स का टाइम था तो मैंने बोला था कि ना मैंने ना गुरुजी के लिए ना जूती सॉक्स लेनी है, गरम वाली मैं लेकर आऊँगी। तो मैं मार्केट गई, मैंने जाना था मार्केट पर, लेकिन मैं जा नहीं, मतलब पता नहीं हर बारी मैं भूल जाती थी। एक दिन सुबह अचानक गुरुजी ने ना मेरे को ऐसे बोला कि ना कि दादी को बोलना है कि मेरे आ, क्योंकि दादी ना वो बनाती हैं सॉक्स बहुत अच्छी बनाती हैं और वो वुलन की ना बहुत सुंदर सुंदर ड्रेसेस बनाती हैं और वो शॉल और वो सब बनाती हैं। तो ना पता नहीं गुरुजी ने मेरे को ना बस ऐसे बोला कि दादी को बोलना है कि वो सॉक्स बनाए मेरे लिए। तो किस तरह से गुरुजी उनकी उनसे सेवा लेनी थी शायद और उनको ब्लेस करना था। और फिर मैंने दादी को बोला कि आप नहीं बनानी है भाई, गुरुजी ने तो आपको ही बोला है कि आप भी सॉक्स बनाओगे। तो वहाँ दादी ने बना के भेजी हैं, मैं वो पहनाऊंगी। और फिर एक दिन ऐसे हुआ कि जब उन हॉस्पिटल में दो तीन बारी गए ना, जब एंडोस्कोपी हुई तो उनकी ना तबीयत इतनी ख़राब हो गई थी क्योंकि जॉन्डिस था उनको, तो उनके वो वहाँ पे वो क्या बोलते हैं स्टंट डला ताकि ना वो आ, कम हो जाए जॉन्डिस। तो वो जॉन्डिस तो कम हुआ पर लेकिन थोड़ा बहुत ना उनको रिएक्ट हुआ कि वो खाना नहीं खा पा रहे थे, उनको बहुत मुश्किल हो रही थी। तो उन्होंने ना ऐसे ही बोला बैठे बैठे कि नैना के गुरुजी तो ये करते हैं, नैना के गुरुजी तो वो करते हैं, नैना के गुरुजी तो ये करते हैं। कहते हैं नैना के गुरुजी को ये नहीं है कि मैनू रोटी खिला दें, इतनी देर हो गई है मैं रोटी नहीं खाई। एंड इतना उन्होंने ऐसी गुरुजी को ऐसी बात बोली। और रात को क्या हुआ, वो सोई और उनको ड्रीम में क्या दर्शन हुआ कि गुरुजी का हाथ दिख रहा है और गुरुजी कह रहे हैं ले पहने रोटी खा ले। एंड जब ये उन्होंने इतनी बात बोली, अगले दिन से उन्होंने जो रोटी को नहीं मतलब हजम कर सकते थे, उन्होंने परांठा खाया मूली का, इमेजिन। और उसके बाद से अब तक टचवुड गुरुजी की मेहर है कि वो मतलब इतने आराम से उनको डाइजेशन का कोई दिक्कत परेशानी कुछ नहीं हो रही। तो गुरुजी ने किस तरह से उनको आ, उनकी इच्छा थी रोटी खाने की और गुरुजी ने उनको इतना ऐसे ब्लेस कर दिया कि वो अब उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है और आराम से वो आ, मतलब रह रहे हैं। सो शुक्राना, बहुत बहुत ज़्यादा शुक्राना गुरुजी का कि देखो जो नहीं भी मानते हैं और अगर आप दिल से उनसे बात करो वो सुनते हैं आपकी हर बात आपकी सुनते हैं। बस बात सिर्फ ये है कि हमें दिल से उनसे बात करनी है, दिल से you know उनको बताना है अपनी दिल की बात और वो आपकी हर बात सुनेंगे और उसका आंसर भी करेंगे। उनके अलग अलग वेज होते हैं, हमें कई बार समझ में नहीं आता कि गुरुजी किस वे से हमें you know answer दे रहे हैं। बट लेकिन ऑफ कोर्स जब हम अपना कनेक्शन उनके साथ डायरेक्ट बनाएँगे, स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेंगे, वो आपको आंसर ज़रूर देंगे, डेफिनेटली देंगे। तो अभी ये रिसेंटली का ही है, मैं आपको बताती हूँ क्या हुआ। दो तीन दिन पहले की बात है, दो तीन दिन भी नहीं, हाँ कुछ आ, मेरी ना एक आदत है, जैसे यहाँ पे मैं शाम को जो सत्संग करती हूँ ना, जब वो सत्संग ख़त्म होता है ना तो मैं फटाफट मैं भागती हूँ। इनफैक्ट मैं फटाफट यहाँ से गुरुद्वारे जाती हूँ। मेरा डेली का रूटीन रूटीन है कि मैं यहाँ से सत्संग ओवर होगा मेरा, शाम को जो इवनिंग वाला करती हूँ उसके बाद मैं सीधा गुरुद्वारे जाती हूँ मत्था टेकने। तो मैं जब मैं गुरुद्वारे जाती हूँ तो ना कुछ कुछ दिन पहले ना, आई थिंक लास्ट वीक की बात है, एक ना बच्ची दिखी मुझे। वो बच्ची होएगी अराउंड सेवन इयर्स की, लगा लो सेवन इयर्स की, और वो ना चल नहीं सकती थी, उसके पैरों में ना बहुत प्रॉब्लम थी, बहुत मुश्किल हो रहा था उसको चलने में। तो गुरुजी ने आ, मैं ऐसे गुरुजी से अरदास करी थी क्योंकि उसके मम्मी और उसकी दादी उसको पकड़ के उसको आगे मत्था टिकवा के लिए लेकर जा रहे थे। तो ऐसी वो जब मैं देख रही थी तो मेरे बस मन से ऐसे निकला कि गुरुजी प्लीज़ आप इसको ब्लेस करना और कभी ये ना खुद चलकर आए आपके पास। और ऐसे मैंने कहा गुरुजी को कि आप इसको ब्लेस करना, और मैंने उसको देख के स्माइल भी की थी। और क्या हुआ, अभी कल परसों की बात है, मेरी सिस्टर भी मेरे साथ गई, तब भी हमने देखा वो आई हुई थी बच्ची और अपनी दादी और अपनी मम्मा के साथ ना you know पकड़ पकड़ कर उनका हाथ से आगे जा रही थी। कल क्या हुआ, कल मैं गुरुद्वारे गई, मैं बैठी, कीर्तन चल रहा था, आ, मैं बैठी, एकदम से मैंने देखा एक लड़की अपने आप चलती हुई आ रही है। मतलब जब मैंने देखा और मतलब मैं हैरान हो गई, ये वही लड़की थी जो अभी मतलब पकड़ पकड़ के वो उसको अभी भी तकलीफ थी चलने में, पर लेकिन वो खुद चल के जा रही थी, जहाँ पे उसको उठने में भी सहारा चाहिए था अपनी मम्मी और दादी का। मतलब अरदास में कितनी पावर है। एंड बिलीव मी, अगर जब आप वो मत्था टेकती होगी, आई मतलब मैं दिल से कह सकती हूँ कि ऑफ कोर्स सब उसके लिए प्रे कर ही कर ही रहे होंगे। और गुरुजी ने इतनी जल्दी मुझे अपनी आंखों के सामने दिखाया कि देख वो चलने लग गई है। और वो कल मैं इतना इमोशनल हुई उसको देखकर कि वाह गुरुजी, आपने तो एकदम से ऐसे मतलब ऐसा नज़ारा दिखा दिया जो वो चल नहीं सकती थी, जो उठ नहीं सकती, आज वो खुद चलकर जा रही है आपके पास। और वो इतनी तेज़ तेज़ जा रही थी ना, उसने मत्था टेका और फिर उसकी मम्मी आई पीछे से। फिर जब वापस जाने की बारी थी तब उसकी मम्मी ने उसको पकड़ के सपोर्ट दिया और लेकर जाने लगी। बट गुरुजी ने मेरे को अपनी आँखों से दिखाया कि वो खुद चल के गई। और I am pretty much sure कि जल्दी आने वाले टाइम में भी गुरुजी उसको बहुत अच्छे से और ज़्यादा ब्लेस करेंगे कि वो खुद मतलब उसको किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये अरदास की कितनी बड़ी you know एक जीता जाता मतलब एग्जाम्पल मैंने अपनी आँखों से देखा कि किस तरह से एक हफ़्ते के अंदर ही गुरुजी ने मुझे क्या नज़ारे दिखा दिए। तो बहुत बहुत ज़्यादा शुक्राना गुरुजी का। तो आज इनफैक्ट मैं अभी ना कुछ टाइम पहले मैं आंचल दीदी से बात कर रही थी। तो आ, उन्होंने ना मुझे ऐसी बात बताई। उन्होंने भी अपना एक वैसी सत्संग शेयर किया। इतना अमेजिंग था। आज ना एक्चुअली मैं सुबह से बहुत नर्वस हो रही थी कि भाई आज सत्संग है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या शेयर करूँगी। इतने सारे सत्संग हैं मेरे पास शेयर करने को, पर लेकिन पता नहीं मैं ब्लैंक होगी सुबह से। एंड uh, मेरे को बहुत एनजाइटी हो रही थी। I don't know why but फिर मैंने ना शाम को मैंने आंचल दीदी को फ़ोन किया, दोपहर को इनफैक्ट मैंने बोला ऐसे ऐसे बात। तो वो कहती, नहीं नहीं, सब अच्छा होएगा, गुरुजी अपने आप बुलवाएँगे। एंड इनफैक्ट मुझे ऐसे लग रहा है गुरुजी अपने आप ही बुलवा रहे हैं जो वो बुलवाना चाह रहे हैं, क्योंकि मुझे नहीं पता <laughs> कि कौन कौन से सत्संग पे सुना रही हूँ एंड किसको इससे क्या ब्लेसिंग मिलने वाली है, ये गुरुजी ही जानते हैं। आज जो मैं बोल रही हूँ सिर्फ गुरुजी बुलवा रहे हैं, मैं कुछ नहीं बात करी बोल रही। एंड उन्होंने ना अपना एक सत्संग सुनाया, कहते कल ना हम लोग, कल का ही सत्संग था उनका, वो मार्केट गए थे, आ, उनके ग्वालियर से ना आए थे ब्रदर, तो उन्होंने आ, उनकी बेटी थी, तो वो लोग गए मार्केट रजौरी गार्डन, उनको वो ना सैंडल्स लेनी थी लड़की को। तो हुआ ये कि ना वो एक घंटा तक घूमते रहे पर उनको कुछ नहीं मिला, और उनका पैर का साइज़ भी ना बहुत बड़ा साइज़ था, मतलब आप ये लगा लो मतलब दस ग्यारह नंबर था, मतलब काफ़ी बड़ा साइज़ था। तो ना उनको मिल नहीं रही थी। तो सडनली क्या हुआ, एक शॉप पे ना उन्होंने देखा एक अंकल थे, वो ना उनके शॉप पे गुरुजी का स्वरूप लगा हुआ था, और उस स्वरूप में ना मतलब वो अंकल जिनकी शॉप थी, तो वो अंकल ना ब्लेसिंग बांट रहे थे एक आंटी को। जब उन्होंने ब्लेसिंग उनको दी ना, तो ये जो आंटी थी ना, उन्होंने आंचल दीदी के बोले के लिए बोला कि ये भी गुरुजी की you know बहुत ज़्यादा दीवानी है और मतलब गुरुजी के बारे में बहुत बातें करती हैं ऐसे करके। उन्होंने बहुत सारी ऐसे उनको बात बताई। तो कहते हैं अच्छा, फिर उन्होंने बोला तो आंटी आप भी ब्लेसिंग लो गुरुजी की। तो उन्होंने उनको फिर लॉकेट स्वरूप दिया दीदी को। तो जब उनको लॉकेट स्वरूप दिया दिया ना, उसके बाद वो एक ब्रांड है क्रॉक्स करके तो वहाँ पे उस शोर में गए। एंड वहाँ पे उनको उनके साइज़ का सैंडल मिल गया। तो जब सैंडल मिल गया तो फिर भी उनके मन में इतनी तसल्ली नहीं, उन्होंने बोला एक जगह और देख लेते हैं, बट उनको वहाँ पे भी नहीं पसंद आया तो वो वापस उसी शॉप पे गए और वहाँ से उन्होंने वो सैंडल ख़रीदा। एंड अब वही चीज़ हम बात कर रहे थे कि देखो उससे पहले एक घंटा पहले आ, क्योंकि आंचल दीदी ने वैसे ही बोला था कि गुरुजी प्लीज़ बेचारे कब से ऐसे घूम रहे हैं आप दिला दो ना सैंडल आप दिला दो ना। और ऐसी लॉकेट मिलने के बाद सीधा जिस शॉप पे गए वहीं से उनको पसंद आया और वहीं से उन्होंने खरीदा। सो ये क्या है गुरुजी छोटी छोटी बातें सुनते हैं। अब मैं इसी के रिलेटेड फिर मैं उनको अपना सत्संग सुना रही थी कि जैसे ये मेरा हाथ है ना तो मेरे यहाँ पे हड्डी है ये इस साइड को थंब वाली साइड पे तो मैं बैंगल्स नहीं पहन सकती। बहुत प्रॉब्लम होती है मुझे बैंगल्स पहनने में। बहुत बड़ा एक्चुअली मेरे हाथ का साइज़ बहुत छोटा है। का साइज़ मुझे बहुत बड़ा लेना पड़ता है क्योंकि हड्डी की वजह से मैं पहन नहीं सकती। एंड ऐसी गुरु जी को बोल रही थी, अभी रिसेंटली करवा चौथ के टाइम पे था तो सब को शौक होता है तो मैंने बैंगल्स खरीदी। एंड बड़ा साइज़ लिया, पर लेकिन इतने आराम से आई, क्या कांच की बैंगल्स ली इनफैक्ट तो वही मैं गुरुजी को बोल रही हूँ कि देखो गुरुजी छोटी छोटी बातों में किस तरह से ब्लेस करते हैं और हमारे पास जो कुछ भी है ना, हमें उस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए। कुछ भी हो हमारे पास, और ये वैसे सबसे बड़ा जो हमें ब्लेसिंग है ना, निरोग, ये जो काया जो हमें मिली है, आप ये लगाओ लगाओ कि हमें हमारी आँखें हैं, हमारा नोज़ है, हमारे लिप्स हैं, हमारे you know सब कुछ सही सलामत है तो ये इससे बड़ी ब्लेसिंग और कुछ भी नहीं है, सबसे बड़ी ब्लेसिंग है ये। क्योंकि देखो कितनी सारी प्रॉब्लम्स ऐसे अगर फिज़िकली हमें कितनी प्रॉब्लम्स हो तो सिर्फ हम हमें तो तकलीफ़ मिलती मिलती है, पर लेकिन जो हमारे साथ होते हैं वो भी, जो हमारे पेरेंट्स होंगे या आप ये लगा लो या जो भी हमारे केयर टेकर्स या कुछ सब हमारे आसपास, वो भी थोड़े से you know care तो हमारी करेंगे, पर लेकिन थोड़ी बहुत तो दिक्कत उनको भी होती होगी। सो, बस ये है कि जो हमारे पास है हमें उसका शुक्राना करना चाहिए, बहुत ज़्यादा शुक्राना करना चाहिए, क्योंकि आ, मतलब बहुतों के पास ये सब भी नहीं होता सच में। आज मुझे लगता है देखो आप सब आप सब आराम से चूड़ियाँ पहन सकते हो, मैं नहीं पहन सकती हूँ, पर लेकिन फिर भी चलो शुक्राना उस दिन गुरुजी ने पहना दी मुझे। बट ये चीज़ है, हर चीज़ का शुक्राना, छोटी छोटी बातों का शुक्राना, क्योंकि गुरुजी हमारी लाइफ में क्या क्या बख्शते हैं हमें।
आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है ना? एक्चुअली मुझे कुछ कमेंट्स ना दिखाई नहीं दे रहे हैं। I don't know तो मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं अपने आप से तो नहीं बातें कर रही सिर्फ। आप एक बार कमेंट कर देंगे कमेंट कर देंगे please I don't know okay बच्चे क्या ओके सो मैं क्या बोल रही थी? हाँ कि हमें thank you करना चाहिए हर छोटी छोटी बातों का, कि किस तरह से गुरुजी हमें ब्लेस करते हैं। छोटी छोटी बातों में ब्लेसिंग्स है। अब मैं परसों का ही आपको सत्संग सुनाती हूँ। परसों क्या हुआ कि आ, गुरुद्वारे में हाँ हम ना ऐसे गुरुद्वारे गए थे मैं और मेरी सिस्टर। उस दिन ना वैसे मैंने अपनी आ, सब ऐसे मत्था टेकते हैं ना और अरदास चढ़ाते हैं आ, पैसे चढ़ाते हैं मत्था टेकते वक्त। मैं आ, बहुत टाइम से गुरुद्वारे जा रही हूँ तो मैं हमेशा मत्था टेकती हूँ प्रणाम करती हूँ एंड uh, मैंने ना ऐसे कभी पैसे नहीं चढ़ाए। मैं सब सच्ची आपको बता रही हूँ मैंने ऐसे नहीं चढ़ाए क्योंकि जब भी मुझे ऐसे मौका मिलता है कि हाँ किसी की मदद करना है या ऐसे में हम कर देते हैं पर मैंने ना चढ़ाए नहीं। उस दिन क्या हुआ मेरी सिस्टर ना ऐसे चढ़ा रही थी पैसे और अरदास कर रही थी और बाकी लोगों को भी मैंने देखा और पता नहीं सडनली मेरे माइंड में क्या आया और मैं मैंने गुरुजी को बोला मैंने बोला गुरुजी सो सॉरी कि मैंने आपको नो ऐसे मैं सब चढ़ाते हैं मैं तो नहीं चढ़ाया कभी क्योंकि मैं जब भी जाती हूँ ना मैं, मैं इस इस रीज़न से जाती हूँ कि मैं मेरे को बस मिलने जाना है। मुझे बस शुक्राना करने जाना है मुझे मिलने जाना है बस मैं इस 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 भाव से जाती हूँ। बस मुझे क्योंकि मैं पहले भी जब मैं इस्कॉन जाती थी या तब भी ऐसे ही होता था मैं मिलने जाती थी गुरु जी से मतलब मैं अपने कृष्णा से मिलने ही जाती थी और अभी भी जब मैं जाती हूँ गुरुद्वारे तो बस मैं मिलने जाती हूँ। और ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ ये मांगने तो नहीं क्योंकि अब समझ में आ गया मांगना नहीं है गुरुजी अपने आप आपको दे देंगे जो उनको देना होगा आपके लिए। आपके लिए सही होगा वो अपने आप आपको ब्लेस करेंगे। Then क्या हुआ कि आ, मैंने ना जब ऐसे मन में सोचा कि गुरुजी मैं ना कल से आपको ना चढ़ाऊंगी आपके लिए भी चाहे कुछ भी हो मैं आपके लिए लेकर आऊँगी मैं चढ़ाऊंगी। आप यकीन नहीं मानोगे उस टाइम पे ना कीर्तन तो ओवर हो गया था साखियाँ चल रही थी मतलब कथा सुनाते हैं ना तो कथा सुना रहे थे। तो उन जो कथा वाचक थे ना जो कथा सुना रहे थे भाई जी उन्होंने क्या बोला उन्होंने बताया कि एक बारी ना एक संगत थी वो ना गुरु से मिलने आए और वहाँ उनके लिए ना फ्लावर्स लेकर आए थे। तो तो गुरुजी ने कहा कि ना इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, तुम आगे हो यही बहुत बड़ी बात है, और तो ये फूलों की इतनी ज़रूरत। तो उन्होंने कहा कि आ, कि नहीं, कि मेरे को बताया गया था जब महापुरुषों से मिलने जाओ या गुरुओं से मिलने जाओ तो खाली हाथ नहीं जाना। तो ये उस संगत ने ना ये बात बोली थी। फिर जब बात ऐसे बोली, फिर क्या हुआ कि गुरुजी ने क्या आंसर दिया? गुरुजी ने आंसर दिया कि ना आ, क्या आंसर दिया था? गुरुजी ने आंसर दिया कि तुम खाली हाथ आ जाओ, you know what, empty hands आ जाओ तुम, बट तुम्हारे अंदर भाव होने चाहिए। तुम गुरुजी, I don't know, जय गुरुजी संगत जी, क्या मेरी आवाज़ ऑडिबल है? I don't know, बीच में ना थोड़ा सा इंटरप्शन हो गया। जय गुरुजी, प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं मेरे को, क्योंकि ना कमेंट्स भी नहीं दिख रहे आपके। ओके, मैं कंटिन्यू करूं? परफेक्ट। मैं क्या बोल रही थी? भाई एक तो भूल जाती हूँ मैं बहुत ज़्यादा, सॉरी। मैं ये बात बोल रही थी, हाँ, कि उन्होंने बोला खाली हाथ आ जाओ बट अपने अंदर ना भाव लेकर आना। गुरुजी ने ये बात बोली एंड मैं इतनी आ, मैं इमोशनल हो गई कि मतलब गुरुजी आपने एक सेकंड में मेरे को आंसर दे दिया कि मैंने आपको बोला कि मैं आपके लिए कल से you know चढ़ावा के लिए मैं लेकर आऊँगी कुछ, क्योंकि मैं तो सिर्फ मिलने जाती थी और मैं बस प्यार, you know what, एक वो प्यार वाले भाव से जाती थी। एंड गुरुजी ने मेरे को उस कथा में आंसर दे दिया कि तू खाली हाथ आ जा, बट लेकिन जो तेरा ये जो बीच बीच में इंटरप्शन है, आ, अभी आवाज़ आ रही है, ऑडिबल है, या मैं फिर से ज्वाइन इन करूं? ठीक है, अगर बीच में आपको थोड़ा दिक्कत हो तो आप मेरे को प्लीज़ कमेंट्स में लिख दीजिएगा। ओके सॉरी, then what. हाँ, तो फिर गुरुजी ने मेरे को ये देखो ये बात बोली कि कि देखो भाव कितना ज़रूरी है, आपके अंदर प्यार होना चाहिए, you know अपने आ, अपने ये तो मेरे सब कुछ हैं, हर रिश्ता मेरा इनसे है, हर रिश्ता, चाहे वो माँ बाप का हो, चाहे वो प्यार का हो, चाहे वो दोस्ती का हो, चाहे वो भाई का हो, हर हर रिश्ता मेरा इनसे है। तो बस मैं उस भाव से ऐसे बस जाती थी मिलने एंड गुरुजी ने बस मेरे को आंसर दे दिया कि तू खाली हाथ आ जाएगी ना, मेरे को चलेगा, I am happy with it, but तू बस ऐसी खुशी से और प्यार से बस आया कर। एंड बस मैंने शुक्राना किया, मैं बहुत इमोशनल हो गई कि देखो गुरुजी किस तरह से आंसर देते हैं, मेरी हर मतलब हर सेकंड का आंसर ऐसे देते हैं। मैं सोचती हूँ कि क्या बात, इतना मतलब ऐसे स्पीड से ऐसे ऐसे चुटकी बजते आंसर मिल जाता है। सच में मतलब इतने प्यारे हैं हमारे गुरुजी, इतने ज़्यादा प्यारे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा प्यार आता है गुरुजी पे कि गुरुजी किस तरह से ख्याल रखते हैं। तो मैंने बस फिर ठान लिया, मैं बोला ठीक है गुरुजी, फिर जैसे आप कहो कि बस यहाँ यहाँ दिल में आप बस बस जाओ, बस और कुछ नहीं चाहिए। क्योंकि मैंने देखा जब यहाँ पे है ना हमारे दिल में गुरुजी, तो हम आंखें खोलें, आंखें बंद करें, किसी को भी देखें हमें गुरुजी ही नजर आएंगे। एंड बस, और शुक्राना गुरु जी का बहुत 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 ज़्यादा शुक्राना क्या, और शुक्राना आपका भी, आप सब मुझे इतने प्यार से ऐसे सुन रहे हो। <laughs> प्लीज़ आप हाँ सत्संग शेयर करने की भी सेवा कीजिएगा। ये ना मैंने अभी कुछ दिन पहले एक सत्संग सुना था, तो उसमें उन्होंने कहा था कि शेयर भी करना चाहिए, कि मतलब क्योंकि शेयर इसलिए करना चाहिए क्योंकि बाकी सबको पता नहीं कौन सी बात का किसको आंसर मिल जाए किस सत्संग से, है ना। सो बस इसलिए आप लोग भी वो सेवा कीजिएगा, बैठे बैठे सुनने की सेवा तो आप कर ही रहे हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्राना। एंड अब मैं आपको अपना कौन सा सत्संग सुनाऊँ? ओके ओके हाँ, मेरे को ना अभी जैसे अब शादी का सीज़न आ रहा है ना, तो <laughs> आई थी मैं शादी शादी के रिलेटेड एक सत्संग सुनाती हूँ कि गुरुजी किस तरह से ब्लेस करते हैं। तो अभी लास्ट ईयर की बात है, तो सत्संग के टाइम पे ना मतलब ये मतलब मेरी सिस्टर की वेडिंग थी। तो जब मेरी सिस्टर की वेडिंग थी ना, हमने लहंगा वहंगा सब बुक करना था, फाइनल करना था। तो बेचारी वो तो बहुत कन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थी कि मैं कौन सा मतलब लहंगा लूँ, कौन सा you know पहनूँ मैं।
कलर डिसाइड करूँ। तो उसने ना अपना लहंगा कस्टमाइज़ कराया था। जब उसने कस्टमाइज़ कराया ना, वो बेचारी बहुत ज़्यादा <laughs> डर गई थी कि मैं गुरुजी कलर सही भी है या नहीं है, पता नहीं, मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं किस तरह से मतलब अच्छा भी लगेगा कि नहीं लगेगा। तो उस दिन ना हम एक सत्संग में गए, तो उसने ना ऐसे मन में बोला कि गुरुजी आज तो आप मुझे प्लीज़ आंसर दे दो कि मेरा जो लहंगे का कलर है ना वो ठीक तो है ना, अच्छा तो लगेगा ना, मतलब ये आपकी मंजूरी से है क्योंकि जो लहंगा है ना वो आपने ही बनवाना है, आप ही अच्छे से बनवाओगे। तो मतलब कहती जैसे वो हम दरबार में गई उसको गुरुजी का वही स्वरूप दिखा जिसके अंदर उसके लहंगे का कलर था। कि देखो गुरुजी ने अपना आंसर किस वे से दे दिया कि टेंशन मत ले, तेरा लहंगा बहुत अच्छा होएगा। और जो कलर का गुरुजी ने अपना वो चोला दिखाया, तो ये देखो गुरुजी के वेज है ब्लेस करने की, किस तरह से उसको अपना आंसर मिल गया कि टेंशन मत ले, तेरा मतलब लहंगा बहुत अच्छा होएगा और मैं ही मैंने ही डिसाइड कराया वो कलर। सो शुक्राना गुरुजी का। फिर हुआ ये कि हम लोग ना उसके लॉस के घर जाना था हमने कार्ड देने के लिए। जब हम कार्ड देने जा रहे थे ना तो मैं, मेरे पापा, मेरी मम्मी थी। तो ना उस टाइम पे क्या हुआ, क्योंकि वो कुछ कम ही टाइम रह गया था, तो मेरी जो सिस्टर है ना, आ, हमने सबसे पहले कार्ड साईं बाबा के मंदिर तो दिया ही था और हम ना बड़े मंदिर नहीं जा पा रहे थे और हमने यही सोचा था कि जब भी गुरुजी का सत्संग होगा ना तो हम सत्संग में गुरुजी को कार्ड देंगे। तो घर पे हमने तो गुरुजी का कार्ड पहले ही निकाल लिया था कि जब भी सत्संग होगा तो हम जाएंगे और दे आएंगे। मीनवाइल ऐसा सीन बन गया कि हमें उसके इन लॉज के घर जाना पड़ गया और जो मेरी सिस्टर है ना वो कहती मैं उसी दिन सत्संग था एक, तो मेरी सिस्टर कहती कि ना मैं चली जाती हूँ और मेरा ब्रदर चले जाता है, हम गुरुजी को कार्ड भी दे देंगे। तो वो ना जब जाने लगे ना सत्संग के लिए, you won't believe, कहती है उसको ना एक वाइट कलर की बटरफ्लाई दिखी। तो मतलब वो ना साथ साथ ऐसे पूरे रास्ते वो चलती रही। तो उसको जब वो वहाँ पे पहुंची ना सत्संग में, दरबार में, तो उसने देखा कि मतलब जो गुरुजी का चोला था ना वो सेम कलर था बटरफ्लाई वाला, वाइट कलर का चोला पहना हुआ था। एंड देखो ये गुरुजी के वेज थे बताने के कि you know bless करने के। और फिर जब उसने गुरुजी के आगे चरणों में कार्ड रखा कि गुरुजी मेरी शादी को ब्लेस करो, और उसने कार्ड रखा। कार्ड रखने के बाद वो ना एक मिठाई का डब्बा लेके गई थी गुरुजी के लिए, लड्डू का। तो जब वो लड्डू का लेके गई ना डब्बा, तो जब सत्संग ख़त्म हुआ ना, जब बाहर आई तो वो प्रसाद डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ना, तो बहुत सारे मिठाइयों के डब्बे थे वहाँ पे। और मिठाइयों के डब्बों में जब उसकी टर्न आई ना, मतलब ऐसे उसने आगे वहाँ पे आंटी से प्रसाद लेने की, गेस what क्या हुआ? गुरुजी ने जो वो गुरुजी के लिए मिठाई का डब्बा लेके गई थी, गुरुजी ने सबसे पहले वही मिठाई का डब्बा खुलवाया और सबसे पहले उसी को ही लड्डू मीठा करवाया। मतलब उसको प्रसाद के रूप में दिया कि ये ले मैंने खा लिया और देखो इतने सारे मिठाई के डब्बे थे, उसकी टाइम पे से वही वाला क्यों खुला कि जो उस टाइम पे मतलब क्योंकि गुरुजी ने बताना था कि ये ले मैंने तेरी कार्ड एक्सेप्ट कर लिया है, मिठाई खा ली है, अब तू खा ले, अब तू लड्डू खा। तो गुरुजी के ये वे से मतलब इतने अमेजिंग वे था उसको ब्लेस करने का। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी महाराज का कि किस तरह से you know what छोटी छोटी बातों का ख्याल रखते हैं। सो, बस और और मैं आपको ये गुरु जी का शादी के रिलेटेड एक सत्संग था कि गुरु जी ने किस तरह से ऐसे ब्लेसिंग्स दी मेरी सिस्टर को। एंड uh, मैं आपको और कौन सा सत्संग सुनाऊं? बहुत सारे सत्संग हैं संगत जी बहुत सारे सत्संग हैं। मतलब अगर मैं बताने लग जाऊँ तो ऐसे लगता है कि यार इतने सारे सत्संग हर रोज़ गुरु जी एक कुछ ना कुछ सत्संग मेरे साथ करते ही करते हैं। हाँ अभी याद आया एक रिसेंटली का कल का ही है इनफैक्ट सत्संग। ये है चंदन के टीके के रिलेटेड सत्संग है। मेरी सिस्टर के ना एक पस बन गई थी। तो वो इतना ज़्यादा उसको पेनफुल था, उसने ना डॉक्टर को दिखाया मतलब ऐसे फ़ोन करके गायनोकोलॉजिस्ट को ऐसे पूछा कि ऐसे ऐसे वो बन गया है तो अब बताओ मैं आ, क्या करूँ? तो उसने ना डॉक्टर ने ना उसको मेडिसिन लिख के दी मेडिसिन लिख के दी और कहा कि ये खा लेना और ठीक हो जाएगा, आराम मिल जाएगा, क्योंकि बहुत दर्द हो रहा था उसको उस एरिया में पर्टिकुलर। तो मतलब आप ये लगा लो कि उसने ना मैं उसको पता है चंदन के टीके की सेवा के बारे में मैंने पहले भी बताया था कि चंदन के की चंदन के टीके में इतनी सारी ब्लेसिंग्स हैं इतनी सारी ब्लेसिंग्स हैं कि आ, मतलब बहुत बेअंत वाली ब्लेसिंग्स हैं इतनी ज़्यादा कि आपको कहीं पे भी दर्द हो रहा है आप गुरु जी को चंदन का टीका लगाओ और जो आपके हाथ में बच जाएगा वो अपने आप को लगाओ and then see the magic Guru ji कैसे वो दर्द गायब करते हैं। एंड कल उसने ऐसा ही किया, उसने गुरुजी को लगाया चंदन का टीका, फिर ना you know वो पस वाले एरिया पे लगाया और इतना कहती मैं इतने आराम से सो गई और सुबह तक उठी तो वो बिल्कुल ठीक हो गया। और कहती मैंने कोई दवाई नहीं खाई, जो डॉक्टर ने मुझे दी उसने कोई दवाई नहीं खाई और सिर्फ एक चंदन के टीके से गुरुजी ने उसको ऐसे ब्लेस कर दिया कि जो उसका दर्द था वो सारा ख़त्म और वो जो पस था वो भी ठीक हो गया। बस शुक्राना अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी का कि गुरुजी किस तरह से कितनी सारी ब्लेसिंग्स देते हैं। सच में चंदन के टीके में तो बहुत पावर है। चंदन के टीके के रिलेटेड एक सत्संग ऐसे भी था, आई थिंक मैंने लास्ट टाइम भी सुनाया था, आ, दांत के दर्द का, दांत के दर्द का सत्संग था। मेरे ना आ, जो लॉकडाउन के टाइम की बात है, मेरी मम्मी की ना दांत में बहुत दर्द हो रहा था। अब उस टाइम पे आप यही लगा लो कि हम डॉक्टर डेंटिस्ट के पास नहीं जा पाए थे, है ना। तो फिर हुआ ये कि हम ना आ, मैंने मम्मी को ना एक सत्संग सुनाया था दांत दर्द के रिलेटेड कि ना आप सबसे पहले गुरुजी को आ, चंदन का टीका लगाओ और अपने दांत वाले एरिया पे लगाओ। और क्योंकि मम्मी ने मेडिसिन भी खाई थी पर कोई आराम नहीं मिला था, तो चंदन का टीका तो लगाया ही गुरुजी को और फिर अपने आप को लगाया, अपने दांत वाले एरिया पे लगाया। फिर उसके बाद मैंने उनको सत्संग सुनाया था कि एक आंटी को मतलब के दांत में दर्द हो रहा था, तो गुरुजी ने उनको बोला कि चाय प्रसाद बनाओ और फिर भोग लगाओ, और उन्होंने कुकीज़ रखी थी साथ में। वो कुकीज़ उन्होंने मतलब अब दांत दर्द था तो वो खाना पड़ा उनको, प्रसाद था क्योंकि, तो उन्होंने खाया और रात को फिर वो खाने के बाद वो सो गई। जब वो सो गई अगले दिन बिल्कुल ठीक हो गया उनका दांत का दर्द। तो ये मैंने मैंने अपनी मम्मी को सुनाया था और जब मम्मी ने सुना फिर मैं मम्मी को बोला आप भी चाय प्रसाद बनाओ, भोग लगाओ और साथ में जो भी बिस्किट या रस जो खाओ। और मेरी मम्मी ने ऐसे ही किया, मम्मी ने you know चाय प्रसाद लगाया, भोग और रस लगाया और साथ में ना बोला गुरुजी आप इसको मेडिसिन बनाओ, और चंदन का टीका भी लगाया। एंड जब मम्मी ने वो चाय प्रसाद पी ली, आप यकीन नहीं मानोगे उसके पाँच पाँच या दस मिनट के बाद मेरी मम्मा का दर्द वो गायब, बिल्कुल ठीक। और आज तक दांत में कोई दर्द की प्रॉब्लम नहीं है। सो बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का कि कितने अमेजिंग वेज हैं गुरुजी के ब्लेस करने के, बहुत ज़्यादा इतने मतलब ऐसे लगता है कि बस शुक्राना करते जाओ करते जाओ करते जाओ, इतना इतनी अमेजिंग वेज हैं गुरुजी। बस बहुत सबको बहुत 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 ज़्यादा ब्लेस करें। एंड प्लीज़ आप लोग भी चंदन की टीके की सेवा ज़रूर कीजिएगा। अच्छा गुरुजी यही बात बोल रहे हैं <laughs> क्योंकि पता नहीं आ, आ, बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग्स है और मैं चाहती हूँ कि गुरुजी वो ब्लेसिंग्स सबको दें सच में। वो एक तो सेवा है, जब हम कोई सेवा करते हैं ना, सेवा के रिलेटेड एक सत्संग सुनाती हूँ, बहुत सुंदर बहुत अमेजिंग सत्संग है। सेवा के रिलेटेड ये सत्संग है कि अभी जब लॉकडाउन लॉकडाउन का टाइम था ना, उस टाइम पे गुरुजी ने ना हमसे लंगर सेवा की आ, कहते हैं सेवा ली थी। तो मतलब जब तक लॉकडाउन था तो गुरुजी की कृपा से हम तो कुछ भी नहीं, हम किसी को क्या खिला सकते हैं, वो गुरुजी की प्लानिंग्स होती हैं। गुरुजी ने हमसे सेवा ली और पूरा लॉकडाउन के टाइम पीरियड हमसे you know लंगर सेवा करवाई, जो भी यहाँ पे हमारे आसपास लोग रहते थे उन सब के लिए। तो जब हम ये सेवा करते थे ना जिस एरिया में, तो मैं आपको बताती हूँ, हमारा ना नीचे रेस्टोरेंट है, ऊपर हमारा घर है। तो आ, हमारा जो हमारे टेनेंट्स भी हैं बैक साइड पे, मतलब तो हमारा कुछ प्रॉपर्टी का वो चल रहा था, वो जगह पे हम लोगों में से हमारी फैमिली में किसी ने काम नहीं किया था। एंड वो स्टार्टिंग से ही, मतलब मेरे दादाजी के टाइम से ही, जब से ये हमारी बिल्डिंग बनी थी तब से ना वो उस पे ही था, क्या बोलते हैं, टेनेंट्स को ही दिया हुआ था हमने आ, काम करने के लिए। अब हुआ ये, जब हम सेवा करते थे ना, लंगर की सेवा करते थे अराउंड, हाँ दो तीन महीने जो भी लॉकडाउन का था टाइम पीरियड, तो वो उस टाइम पे जितने भी जो यहाँ पे थे ना रिक्शे वाले या जो भी यहाँ संगत थी, आप संगत ही कहोगे उन्हें, तो फिर उन्होंने ना बस ऐसे वो दिल से ना बस ऐसे हाथ जोड़ के ना ऐसे बिल्डिंग की तरफ देख के ना बस ऐसे प्रे करते थे और ऐसे दिल से प्रे करते थे, आशीर्वाद देते थे। बस उन सब का बहुत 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 ज़्यादा शुक्राना। एंड जब उन्होंने जुलाई की बात है, you know what, जो हमारा वो जो केस था वो हम आ, मतलब फेवर, हमारे फेवर में आ गया और हम वो दुकान जो थी हमारी वो खाली होने खाली होने के you know orders मिल गए और हमारी वो दुकान जो हम, हमने टेनेंट्स को दी हुई थी वो खाली हो गई। एंड गुरुजी ने मतलब वो वही कहते हैं, जब आ, ये मैंने गुरबानी में भी पढ़ा था और सुना था कि जब हमें सेवा मिलती है ना तो मतलब सेवा रब हमसे इसलिए लेता है क्योंकि उसने हमें कुछ देना होता है। सो, ये चीज़ है कि देखो हमसे सेवा ली गुरुजी ने और मतलब पता नहीं किसकी दुआएं लगी, किसकी आशीर्वाद लिए, क्योंकि जो दुआएं और आशीषें होती हैं ना वो मांग के नहीं ली जा सकती, वो अपने आप ही कोई दिल से दे तो उसकी लगती है और बदुआएं भी ऐसे बोलते हैं लगती है। तो ये चीज़ अंदर से होती है। हाँ, मैं आपको ही वही चीज़ है। तो उस टाइम पे मतलब जब हमारा ये खाली हुआ, हम बहुत खुश हुए कि वाह गुरुजी ने ये खाली कर दिया। और उसी जगह पे, उसी शॉप के आगे हम अपना वो लंगर का ना पूरा ऐसे लगाते थे। और देखो ज़रा गुरुजी ने किस तरह से किस तरह से मतलब वो सेवा लेके हमें क्या दे दिया, लाइफ टाइम की ब्लेसिंग्स जो हमने मतलब हम सिर्फ सपने में सोचते थे कि हम इस जगह पे काम भी करेंगे। और देखो गुरुजी ने, तब हमने ना गुरुजी का सत्संग करवा, क्योंकि सेवन जुलाई को मेरे पापा का भी बर्थडे होता है और गुरुजी की तो है ही है बर्थडे, और हमने सत्संग करना ही था। और तब हमने गुरुजी का सत्संग किया और जो हमारी वो जो चाबी है तब भी हमने गुरुजी के वहाँ ब्लेस की और फिर हमारा वो शॉप खोली। अब हमारा पूरा वो रेस्टोरेंट इतना बड़ा हो गया है, तो बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का। और उस टाइम हमें पता है, हमने जब हमारी शॉप का, हमारे रेस्टोरेंट का हमने मुहूर्त करना था तो हमने गुरुजी का स्वरूप लगाया था वहाँ पे शॉप में। तो ना हमारे जो एरिया में कॉर्नर में एक शॉप है पिंक रोज़ करके, तो वो जो अंकल है ना, तो वो वैसे ही आए हमें you know congratulations कहने के लिए। और जब कॉन्ग्रेचुलेट कहा तो उन्होंने बताया कि आप भी गुरु जी को मानते हो। तो हमने बोला हाँ, बस रिसेंटली हम गुरु जी से जुड़े हैं, तो मतलब कुछ टाइम पहले। तब उन्होंने बताया, कहते आपको पता है गुरु जी तो यहाँ पे आते थे, बाईस में आते थे, और गुरु जी क्या कहते हैं यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं आ, हमारे यहाँ पे भी आए हुए हैं शॉप पे, और गुरुजी ने मतलब हमसे चोले भी बनवाए। मैंने बोला वाह, तो मतलब ये नाइन्टी I think nineties की बात है जब गुरुजी यहाँ पे आते थे। तो कहते गुरुजी तो बहुत आते थे। और तब हमें पता चला कि देखो क्या पता गुरुजी ने तब हमारे हमारे को यहाँ पे ऐसे देख के ब्लेस किया हो, और वो टाइम नहीं था शायद मिलने का, और आज वो टाइम है जब हम गुरुजी के साथ जुड़े और मिले हैं। बस ये गुरुजी का बहुत बहुत शुक्राना कि गुरुजी ने तो हमें बहुत टाइम पहले ही ब्लेस कर दिया था, बट वो टाइम आज का था शायद कि जब हम उनका शुक्राना कर रहे हैं, जब हम उनसे जुड़ रहे हैं। सो ये गुरुजी के वेज हैं ब्लेस करने के लिए। सो बहुत अनंतम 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 शुक्राना गुरुपा, इतनी सारी ब्लेसिंग्स देने का, इतने you know इतना प्यार देने का, इतना ख्याल रखने का, बहुत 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 शुक्राना। और और मैं क्या बताऊँ, एक सत्संग मैं आपको और बताती हूँ। ये सत्संग है कुछ टाइम पहले का, कुछ टाइम पहले का है ये सत्संग। ये एक्चुअली एक सॉन्ग रिलेटेड है, सॉन्ग नहीं भजन से रिलेटेड है। तो आ, हम वॉच पार्टी करते हैं ना शाम को, और सत्संग मतलब जो हमारा शाम को सत्संग होता है, उस सत्संग में ना वैसी पता नहीं एक रैंडमली मेरे को I think पायल पायल ने आ, कहा था कि क्या कहा था पायल ने? पायल ने कहा था कि हाँ गुरुजी के लिए ना आप लव सॉन्ग प्ले करो। सो, मैंने बोला हाँ डेफिनेटली क्योंकि गुरुजी कह रहे हैं तो मैं ज़रूर प्ले करूँगी। तो मेरे को याद ही नहीं था क्योंकि गुरुजी मुझसे शब्द सुनवाते हैं मुझे भजन सुनवाते हैं तो मैं गाने तो बहुत <laughs> मेरे को मुझे ऐसा लगता है अरसा हो गया है कि मैं भूल चुकी हूँ कि गाने भी होते हैं कुछ चीज़ें। और मतलब मैं पहले बहुत सुनती थी सॉन्ग्स इतने सारे सॉन्ग सुनती थी पर लेकिन अब तो बिल्कुल बंद। अब तो गुरुजी बस अपने भजन और शब्द ही सुनवाते हैं क्योंकि पता नहीं अब समझ में आया कि वो चीज़ हमारे लिए ब्लेसिंग है। शब्द में हमें आंसर मिलते हैं। छोटी छोटी मतलब आप ये लगा लो छोटी छोटी बात का आंसर हमें हमें शब्द में मिला है। और मैंने इतने सारे, मैं आपको अगर सच बोलूँ, गुरुजी जो सिंपल वर्ड्स में बोलते थे ना, वो सारी बातें गुरबानी में लिखी हैं, सारी बातें। एंड जब मैं पढ़ती हूँ सुनती हूँ तो मुझे गुरु जी ये कितने सिंपल वे में बोला था। अब गुरुजी फॉर एग्जांपल अब मैं आपको एक बात बताती हूँ, शायद गुरुजी बुलवाना चाहते हो मुझसे। वो ये बात थी कि गुरुजी कहते हैं ना कि निंदा नहीं करनी चाहिए किसी की भी। और अगर कोई तुम्हें बुरा बोल रहा है या you know तुम्हारे लिए गलत पीछे से बोल रहा है, वो तुम्हारे बुरे कर्म अपने ऊपर ले रहा है है ना? यही बात गुरबानी में भी लिखी हुई है। मतलब गुरबानी में तो लिखी हुई है, पर लेकिन वो एग्जैक्टली गुरुजी ने मुझे ना अब दिखाई। तो वो जपजी साहिब की पार्ट लाइन है। आ, वो जपजी साहिब की लाइन ये है, असंख निंदक सिर करे पार, नानक नीच कहे विचार। ये लाइन थी, असंख निंदक सिर करे पार, नानक नीच कहे विचार। मतलब अगर अब मैं आपको ये बात बोलूं तो इसके अंदर मतलब मैंने जब इस लाइन को ना विचारा तो मतलब समझने की कोशिश की, तो उसमें समझाया गया कि इस दुनिया में हम जितने भी लोग हैं, जब हम निंदा करते हैं, है ना, किसी के बारे में कुछ गलत बोलते हैं या मतलब हम जानते नहीं हैं बट फिर भी हमें अपनी बातें करती हैं, उनको गलत कुछ ना कुछ ऐसे मतलब सुनी सुनाई बातों को हम आगे पास ऑन करते हैं, वो निंदा ही तो है। देखो ना, आप कोई दो बंदे बात कर रहे हैं किसी थर्ड पर्सन के बारे में, दैट इज़ निंदा। अगर हम उनकी वडियाई कर रहे हैं, उनके बारे में अच्छा बोल रहे हैं, दैट इज़ सो गुड, मतलब ये बहुत अच्छी चीज़ है। और पर अगर हम उनके लिए कुछ गलत बोल रहे हैं और हम हमें पता भी नहीं है कि वो सही है या वो गलत है, बट फिर भी हमें बोल रहे हैं, तो वो निंदा है, वो हमें नहीं करनी चाहिए। और हम इससे क्या हो रहा है, हम औरों के बुरे कर्म अपने ऊपर ले रहे हैं और अपने अच्छे जो हमारी ब्लेसिंग्स है ना, हम उनको फ्री में बांट रहे हैं, दे रहे हैं। तो ये हम पे, हम क्यों, हम पर निर्भर करता है कि हमें क्या करना है। हमें अपने जो you know हमारी जो कमाई है, मतलब कमाई इन द सेंस जो हमारी अच्छी चीज़ें हैं, वो हमें ऐसे ही मुफ्त में दे देनी है <laughs> किसी को भी।
मतलब अगर आप उनके बुरे कर्म अपने ऊपर ले रहे हो तो आप अपनी अच्छी चीज़ें उनको दे रहे हो। सो, ये ये चीज़ गुरुजी ने मतलब मुझे गुरबानी के थ्रू इस लाइन के थ्रू समझाई। इस लाइन का ये मतलब था कि हम औरों के मतलब ये है ना सिर करे भार मतलब वो औरों की निंदा करके हम अपने ऊपर वो भार ले रहे हैं। तो गुरुजी भी तो ये बोलते थे कि हाँ तुम अगर हम किसी की मतलब बुरा कोई तुम्हें बोल रहा है तो तुम्हारे बुरे कर्म वो अपने ऊपर ले रहा है। तो सेम ये लाइन मेरे को गुरुजी ने यहाँ पे समझाई। तो मैं और इसके रिलेटेड एक साखी भी थी जो मैंने अभी रिसेंटली सुनी। आ, मतलब गुरुजी ने मुझे फिर से याद दिलाई। और वो साखी ऐसी थी मतलब उस साखी में ये था कि एक राजा होता है। वो राजा ना मतलब आ, खाना मतलब उसने ब्रह्म भोजन रखा होता है और वो भोजन के लिए ना बहुत सारे ये जो पंडित होते हैं उनको बुलाते हैं अपने घर पे मतलब अपने राजमहल में आ, कि भोजन करने के लिए। क्या होता है कि जब खाना बनता है ना तो उस खाने में सांप गिर जाता है और जहर फैल जाता है और जब वो खाते हैं ना I think वो पंद्रह, वो तेरह जने थे शायद, तेरह ग्यारह या तेरह वो थे पंडित। उनका वो मर जाते हैं। और अब जब वो मरते हैं ना तो वो ऊपर जाते हैं तो वहाँ पे सब कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका ये जो है इस कर्म ये जो किसकी गलती मानी जाए, किसके ऊपर ये ब्रह्म हत्या का ना you know वो डाले जाए, आरोप डाला जाए। तो वो जब दो चित्रगुप्त और एक और आते हैं, वो नीचे आते हैं धरती पे और वो फिर राजा के महल में जाते हैं। तो राजा बोलता है कि मेरी तो कोई गलती नहीं है। वैसी बात बताते हैं कि मेरी तो कोई गलती नहीं है, मैंने तो उनको भोजन पे बुलाया था। अब वो ये तो खाना बनाने वाले की गलती है। अब वो खाना बनाने वाला कहता है कि मेरी भी कोई गलती नहीं है, सांप तो अपने आप ही आके गिरा। अब सांप जब नीचे आके मतलब खाने में गिरा तो सांप भी किसी चीज़, सांप कहता है कि मैं किसी और चीज़ से भाग रहा था, उससे बचने के लिए मैं गलती से गिर गया। तो अब वो सोचते हैं हम किसके ऊपर ये you know ब्रह्म हत्या का वो डालेंगे। तो बाहर महल के बाहर ना दो लोग होते हैं, वो ना आपस में बात कर रहे होते हैं। वो बात क्या करते हैं, उस बा, उनकी बातों में ये होता है कि पता है कुछ दिन पहले राजा ने ना ऐसे खाना खिलवाया और देखो साजिश रची और इतने लोगों को मरवा दिया, मतलब पंडितों को मरवा दिया। अब वो चित्रगुप्त होते हैं ना, वो बोलते हैं कि अब हमें पता चल गया कि किसके ऊपर आरोप डालना है ये ब्रह्म हत्या का। उन्होंने बोला ये जो दो बाहर लोग बैठे हैं ना, जो बातें कर रहे हैं, निंदा कर रहे हैं राजा की, बिना ये जाने कि अंदर राजा की क्या स्टोरी है क्या नहीं है, इन दोनों के ऊपर वो ठीकरा फोड़ दो।
सो सोचो, निंदा का वो इतने सारे ब्रह्म हत्या उनके ऊपर आरोप डल गया। क्यों? क्योंकि वो निंदा कर रहे थे। तो ये मैंने गुरबानी में एक साखी सुनी थी इसी के रिलेटेड, और पता नहीं आज सुबह से गुरुजी कह रहे थे शायद ये शेयर करने को, इसीलिए आ, किसी के बारे में भी कुछ भी गलत ना बोलिए। आपने अगर आप नहीं अच्छा बोल सकते कोई बात नहीं, हमें किसी को भी नहीं कुछ गलत कहना। गुरुजी अपने आप ही you know सबका ख्याल रखेंगे। अगर किसी ने हमारे साथ कुछ गलत किया है, it is like that, Gurbani में लिखा ना, कर्मी आपो आपनी के नेड़े दूर, सबने अपने अपने कर्म खाने हैं। मतलब अगर हम अच्छा काम करेंगे तो हमें अच्छा मिलेगा, अगर हम बुरा करेंगे तो हमें बुरा ही मिलेगा। मतलब तो इसीलिए, और अगर हम अच्छे काम करेंगे ना तो हम अपने रब से और करीब होंगे, और जब हम कुछ गलत काम करेंगे तो हम अपने रब से उतना ही पीछे हो जाते हैं। ये श्लोक की लाइनें हैं कि जो जपजी साहिब का में श्लोक आता है तो ये उसकी लाइन ही है, कर्मी आपो आपनी के नेड़े के दूर। सो बस ये बात थी। हाँ, और एक और साखी है जो I think मेरा भाई ना मुझे बोल रहा था कि ये वाली आ, पता नहीं उसने मुझे सुनाई थी आ, कुछ टाइम पहले, वो भी मैं आप सबसे शेयर करना चाहती हूँ। ऐसे बहुत सारे सत्संग हैं, तो गुरुजी जब जब आज्ञा देंगे सत्संग सुनाने की डेफिनेटली शेयर करूँगी, बट अभी शायद गुरुजी मुझसे ये ज़रूर शेयर करवाना चाहते हैं कर्मों के रिलेटेड। कुछ टाइम पहले ना, क्योंकि हम ना साखियाँ बहुत देखते हैं, सुनते हैं, तो उसमें क्या हुआ कि मैं आपको बताती हूँ क्या बोलना था, आ, कर्मों के रिलेट था कि हमारे पास ना दो बॉल्स हैं, एक हाथ में वाइट है, एक में ब्लैक बॉल है। तो जो वाइट बॉल होती है वो white ball about you know अच्छे कर्म, तुम अच्छा कर रहे हो औरों के लिए, तुम अच्छा बोल रहे हो औरों के लिए, you know आप अच्छे वर्ड्स बोल रहे हो, पॉजिटिविटी स्प्रेड कर रहे हो, you know प्यार स्प्रेड कर रहे हो, ये हमारी वाइट बॉल है, सफ़ेद बॉल। जो ब्लैक बॉल है, ब्लैक बॉल मीन्स आप औरों के लिए गलत बोल रहे हो, आप औरों के लिए बुरा चाह रहे हो, है ना। तो ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। अब एक एक बंदे ने ना ऐसी बात किया कि हमें कैसे पता चलेगा, क्या पता हम औरों का कर्म बन के उनके सामने आ रहे हो, है ना। अगर किसी के साथ कुछ बुरा हो रहा है, क्या पता हम उसने हमारे साथ बुरा किया हो और हम उसका आ, मतलब फल बन के उनके सामने आए हैं। तो किसी ने ऐसा क्वेश्चन पूछा तो उन्होंने बहुत सुंदर आंसर दिया कि देखो, बात किसी ने भी स्टार्ट की हो, है ना, चाहे कर्म हमें नहीं पता हम किस आ, उन्होंने हमारे का, आ, हम उनके हैं या वो हमारे हैं, हमें नहीं पता, जिसने मर्जी स्टार्ट किया हो। बट जब हमारे पास you know जब बॉल हमारे कोर्ट में है तो हमें डिसाइड करना है कि हमें you know ब्लैक वाली बॉल फेंकनी है या वाइट वाली बॉल फेंकनी है। तो it it is all depend मतलब सब कुछ हमारे ऊपर है। स्टार्ट जिसने मर्ज़ी किया हो एंड तो हम कर सकते हैं, क्योंकि टर्न अभी फ़िलहाल हमारी है है ना? किसी ने हमें कुछ गलत कहा है या किसी ने कुछ बुरा बोला है, बॉल आपके पास, अब उसने तो अपनी टर्न खेल दी, है ना? उसने तो छक्का लगा दिया, उसने बुरा अगर बोलना था तो उसने अपनी काली बॉल फेंकी, आपकी, हम काली फेंकेंगे हमें काली ही वापस मिलेगी, और हम अगर वाइट फेंकेंगे हमें वाइट ही वापस मिलेगी। हम अगर सोचें कि हम ब्लैक बॉल फेंक रहे हैं और हमें वाइट मिलेगी, तो I am sorry to से हमें वाइट नहीं मिलेंगी। हम कैसे अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर हम बुरा सोच रहे हैं या बुरा बोल रहे हैं या बुरा किसी को गुस्सा कर रहे हैं। गुस्सा करना भी मतलब एक तरह से ब्लैक बॉल ही है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप क्या चाहते हैं अपनी लाइफ में। अगर आप वाइट बॉल चाहते हैं ना, अगर आप चाहते हैं आपके पास अच्छा है तो आपको अच्छा ही करना पड़ेगा। You can not do something wrong and expect something good in return. Sorry, वो नहीं होगा। This is karma. Whatever you go, whatever you you know sow so shall you reap. मतलब आप जो बोएँगे आपको वही वापस मिलेगा। सो, ये चीज़ थी और बहुत सुंदर वे में उन्होंने बोली कि आपकी टर्न है, अब आपने डिसाइड करना है आपको ब्लैक बॉल फेंकनी है या वाइट बॉल फेंकनी है, क्योंकि जो आप आ, और ये मत एक्सपेक्ट कीजिएगा कि सेम वे से आपको वो रिटर्न में मिलेगा। वो आप बॉल फेंक रहे हो, आपको किसी वे से भी आपको वो वापस मिल सकता है। It can come from anywhere, anywhere. So just you know ये कर्मा के रिलेटेड था। तो ये कुछ साखी गुरुजी ने मेरे को मतलब उस वे में ऐसे समझाया और बताया। सो, बस ये सारी बातें थी। और बाकी आ, इस पेज के बारे में मैं आपको बताती हूँ। शुक्राना गुरुजी महाराज के पेज के बारे में। गुरुजी ने मुझसे इस पेज में इतनी सुंदर सुंदर सेवा ली और गुरुजी यहाँ पे अभी आ, कितने सुंदर सुंदर सत्संग करवा रहे हैं अलग अलग लैंग्वेजेस में। सो, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का। इतने मतलब अब मैं आपको बताती हूँ रिसेंटली का सत्संग ये कल परसों का ही है। तो फर्स्ट टाइम ग्रुप में ना you know Gujarati language में सत्संग हुआ और uh, मैं सुबह थोड़ी मैं लेट उठी थी, तो जब मैं टाइमली ऑलमोस्ट मैं उठ गई थी और जब सत्संग स्टार्ट हुआ एकदम से मेरे माइंड में आया कि ओहो सत्संग स्टार्ट हो गया है। तो मुझे पता था कि गुजराती लैंग्वेज में होना है। फिर मैंने बोला चलो कोई बात नहीं, गुरुजी कह रहे हैं कि सुन लो। तो आंटी ने ना, रहमत आंटी हैं, उन्होंने बहुत सुंदर सा अपना सत्संग शेयर किया और मतलब गुजराती लैंग्वेज में it was so beautiful. And उस सत्संग में इनफैक्ट मुझे ही आंसर मिल गया। सोचो uh, मैं गुजराती लैंग्वेज जानती नहीं हूँ, पर लेकिन मुझे सुनने में ही इतना अच्छा लग रहा था, इतना मज़ा आ रहा था कि मतलब धीरे धीरे गुरुजी समझा भी रहे थे कि आंटी क्या बोल रही हैं। It was so nice. And उस सत्संग में एक ऐसी रैंडमली मैं ना क्योंकि स्केचेस बनाती हूँ तो अभी रिसेंटली एक बनाया था मैंने कंप्लीट नहीं किया था। तो गुरुजी को मैंने ऐसे ही बोला कि गुरुजी मैं इसको कलर में बनाऊँ या किसमें बनाऊँ? पेंसिल पेंसिल शेडिंग में बनाऊँ। गुरुजी ने मुझे इतने दिनों से मैंने ऐसे कहा हुआ था, पर मेरे को आंसर नहीं मिला था। एंड देखो गुरुजी ने मुझे उस आ, आंटी वो गुजराती में शेयर कर रहे थे और साथ साथ इंग्लिश और मतलब हिंदी ट्रांसलेशंस भी थे। सो, गुरुजी अब ऐसे भी सत्संग करवाएँगे इस पेज पे हर फ्राइडे। सो आप लोग भी सुनिएगा क्योंकि मुझे तो अपना आंसर ज़रूर इस सत्संग में मिला था। तो क्या पता क्योंकि हर सत्संग बहुत ब्लेस्ड होता है। आ, आपको किस सत्संग से कौन सा आंसर मिल जाए आ, आप नहीं जानते। गुरुजी आपको किस सत्संग से क्या ब्लेसिंग भेज दें ये भी गुरुजी की इच्छा और मर्ज़ी होती है। सो ज़रूर अटेंड कीजिएगा। बाकी आ, हाँ तो मैं उस उस सत्संग में ना आंटी ने वो भी स्केचिंग करती हैं। तो उन्होंने स्केच में ना कलर के रिलेटेड अपना सत्संग ऐसे शेयर किया। तो मेरे को ना आंसर मिल गया। मैंने बोला वाह गुरुजी आपने तो मुझे आंसर दे दिया कि मुझे तो कलर्ड में बनाना है। तो कह रहा मैं कंप्लीट करूँगी फिर मैं आप सबसे वो शेयर ज़रूर करूँगी। सो, ये चीज़ है। बाकी I think बहुत टाइम हो गया है है ना? और बाकी है बहुत सारे सत्संग हैं पर लेकिन मैं मुझे ऐसे लगता है कि गुरुजी कह रहे हैं बस आज बहुत बातें कर ली तूने। <laughs> सो, आप सबसे हाँ एक सत्संग मैं शेयर करूँ ज़रूर। मैं मैंने ना गुरुजी के लिए ना कुछ प्रिपेयर भी किया था वो मैं सुनाना चाहती हूँ। अगर आप मुझे थोड़ा सा टाइम दे दें पाँच पाँच I think five ten minutes more बस उसके बाद मैं राउंड मैं राउंड ऑफ करने की कोशिश करूँगी क्योंकि I think बहुत टाइम हो गया। बाकी जैसा आप बोलो। And give me two minutes just जल प्रसाद पी लूँ। ओके ये सत्संग ना अभी कुछ टाइम पहले का आ, मैं लव सॉन्ग की बात कर रही थी ना, देखो कहाँ से मैंने कहाँ स्टार्ट किया था और अब जाके फिनिश कर रही हूँ वो सत्संग। तो आ, पायल ने ना, ऐसी पायल आती है वो बड़ी स्वीट सी है, इतनी क्यूट। तो उन्होंने कहा कि ना देवांशी आंटी आप प्लीज़ वो प्ले करो कि सॉन्ग। तो मैंने बोला हाँ मैं ज़रूर प्ले करूँगी। और मैंने जब प्ले किया, आ, संगत ने ही मुझे सजेस्ट किया कौन कौन से सॉन्ग्स, मैंने वो प्ले किए गुरुजी के लिए। एंड फिर मीन वाइल ना मैं गुरुजी को ऐसी कह रही थी, मैं बोला गुरुजी मेरा और आपका गाना कौन सा होगा, मेरा और आपका गाना कौन सा होगा, प्लीज़ आप मुझे बताओ। एंड देखो गुरुजी ने मतलब कैसे मेरी बात सुन ली उस दिन।
जज साहब अंकल हैं, है ना? I don't know वो अभी यहाँ पे है ज्वाइन इन है या नहीं I I really don't know but जय गुरु जी अंकल को भी। उन्होंने ना एक धुन बनाई थोड़ी सी, बहुत छोटी सी क्लिप था वो स्टार्टिंग की ना, दो लाइनों की एंड उन्होंने वो उस पर डाला इंस्टाग्राम पे। तो मैंने ना जब वो सुना ना, मुझे इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा, मैंने बोला, यार, ये तो वही लाइन है जो मैं गुरुजी को बोलना चाहती हूँ। This is the same same song I think मतलब जो मेरी फीलिंग्स हैं, ये तो वही है। मैंने अंकल को ना उस पोस्ट के रिलेटेड मैसेज किया कि अंकल बहुत अमेजिंग है क्योंकि अंकल ने एक बारी पहले भी सत्संग किया था तो मैंने अंकल को कहा था कि बहुत ही अच्छा आपने सत्संग किया। तो फिर अंकल को मैंने बोला प्लीज़ ये वाला जो क्लिपिंग है ना मुझे भेजो, मुझे सुनना है। This is so amazing और मैं ना इससे अपना रिंगटोन बनाऊँगी। तो अंकल ने मुझे सेंड किया और मैंने अंकल को बोला कि आप ना इसको कंप्लीट करो, ये इतना नहीं अच्छा लग रहा है, इसको पूरा कंप्लीट करो। एंड गुरुजी ने मेरी बात सुन ली और अंकल ने मतलब आप ये लगा लो, अंकल ने पूरी रात बैठ के वो पता नहीं गुरुजी ने उनसे वो गाना पूरा लिखवाया और गवाया, रिकॉर्ड भी करवाया। अगले दिन आ, अंकल का मैसेज आता है कि सॉन्ग प्रिपेयर हो गया पूरा। मैं बोला हो भी गया? और कहते हाँ मैंने तो रिकॉर्ड भी कर लिया। बोला वाह। और देखो गुरुजी है ही इतने क्यूट कि किस तरह से सुनते हैं। मैंने बोला बस फिर आप अपने उस पे डालो, पे आ, पोस्ट डालो और मेरे को वॉच पार्टी के टाइम पे ना आप जब मैं सत्संग करूँगी आप सजेशंस में डालना और मैं ना प्ले करूँगी, क्योंकि मैं उस टाइम पे नहीं कर सकती थी ना डाउनलोड और वो सब। सो अंकल ने डाला अपने पेज पे और उन्होंने मुझे सजेशंस में भेजा और फिर मैंने वो प्ले किया और इतना सुंदर, मतलब इतना अमेजिंग था, इतना अच्छा लग रहा था सुन के। एंड संगत वॉज एंजॉइंग सो मच कि सब संगत को इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा, मतलब सबने बहुत ऐसा लग रहा था कि इतना देखो गुरुजी किस तरह से सत्संग बना देते हैं। फिर अंकल कहते कि आपने अगर मोटिवेट, आपने मोटिवेट नहीं करते ना तो नहीं बनता। तो मैंने बोला नहीं, वो तो गुरुजी बनवाना चाहते थे। और देखो गुरुजी ने किस तरह से मेरा और उनका एक प्यारा सा गाना, मेरे को तो ऐसा लगता है वो मेरा और गुरुजी का ही गाना है, और वो उन्होंने प्ले किया, मतलब बनवाया अंकल से और गवाया और इतना सुंदर गाया अंकल ने। मैं हर रोज़ प्ले करवाती हूँ, मतलब गुरुजी करवाते हैं प्ले, मैं नहीं करती, गुरुजी खुद करवाते हैं। वो भी मैंने संगत से पूछा कि मतलब सच में गुरुजी ने ही आज्ञा दी कि मैं वो प्ले करूँ, और वो मैं करती हूँ। बहुत सुंदर सॉन्ग है, बहुत सुंदर, आप सबने सुना भी होगा।
आ, वो मैं गाऊँगी, मैं गाना चाहती हूँ गुरु जी के लिए। सो, अगर आप मुझे you know इजाज़त दें तो मैं सुनाऊँ। <clears throat> पता नहीं मैं कैसे गाऊँगी क्योंकि मैं सिंगर नहीं हूँ। सॉरी अगर सुर ऊपर नीचे हो जाए, बट मैं ज़रूर सुनाना चाहती हूँ गुरु जी के लिए। <clears throat> प्लीज़ सुनाओ। हाँ जी, मुझे आप एक सेकेंड दोगे? मैं ना थोड़ी सांस मेरी बहुत तेज़ हो रही है, बहुत ज़्यादा बातें के, मतलब सत्संग सुना के। So just give me two minutes, मैं जल प्रसाद पी लूँ, फिर मैं आपको सुनाती हूँ। तब तक आप गुरु जी के दर्शन कीजिए। मुझे थोड़ी नर्वसनेस हो रही है सर ये भजन सुनाते हुए, क्योंकि I am not a singer, but दिल से मैं गाना चाहती हूँ गुरु जी के लिए, क्योंकि ये गुरु जी और मेरा बहुत प्यारा प्यारा वाला सॉन्ग है।
और बर्गर के तीन पीस तीन पैकेट है।
बर्गर के?
हाँ जी।
हम्म।
जस्ट दो दो मिनट, बस टू मिनट्स आप दे दीजिए मुझे, मैं थोड़ा
और फिंगर चिप्स दो पैकेट।
सब्जी लिखी इसमें आज?
सा मैं थोड़ा सा रिलैक्स हो जाऊँ,
आज नहीं ले कल के लिए धनिया मंगा देना,
हम्म।
सुनाती।
सलाद पत्ता भी मंगा देना।
सलाद तो आज एक किलो आया, आधा किलो लिखा हुआ था।
आधा किलो आया बस, वो तो इतना है।
एक एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा,
धनिया तो आया नहीं यार।
और धनिया नहीं आया था?
हाँ जी।
एक सेकेंड होल्ड। ओके, मैं सुनाती हूँ। गुरु जी प्लीज साथ देना। मैं तो तेरे नाल ही रहना जी, हर सुख दुख तैनू कहना जी। मैं तो तेरे नाल ही रहना जी, हर सुख दुख तैनू कहना जी। जो सबसे कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है।
मैं तां तेरे नाल ही रहना जी, हर सुख दुख तैनू कहना जी। जो सबसे कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। जग सोने बहुत होणगे, मेरा सोना तू साहिबा। सब दे गहने सॉरी जग दे सोने बहुत होणगे, मेरा सोना तू साहिबा। सब दे गहने होए होणगे, मेरा गहना तू साहिबा। जग दे सोने बहुत होणगे, मेरा सोना तू साहिबा। सब दे गहने होर होणगे, मेरा गहना तू साहिबा। मैं नाम तेरा ही लेना जी, हर संग ते सहना जी, आवे जो अंजाम मेरा, मैं सब कुछ हंस के सहना जी। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। सौ तेरी मैं जग छड़ जाना, तैनू ना छड़ पावांगी मैं। वेखे रंग सारे दुनिया दे, तेरे रंग सुख पावांगी। सौ तेरी मैं जग छड़ जाना, तैनू ना छड़ पावांगी मैं। वेखे रंग सारे दुनिया दे, तेरे रंग सुख पावांगी। मैं नाल तेरे ही रहना जी, हर सुख दुख तैनू कहना जी। जो सबसे कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। मालिका प्यार मेरा तू है, कसम संसार मेरा तू है। बस शुक्राना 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 गुरु जी। अ, मैं सिंगर तो नहीं हूँ, बस थोड़ी सी कोशिश की। <clears throat> सॉरी, थोड़ा गला ना बैठ गया था, बहुत ज़्यादा बातें कर रही थी तो इसलिए बीच में थोड़ा सा रुक गई। बस चलो, शुक्राना गुरु जी का, जैसे भी गवाया उन्होंने। एंड, uh, और मैं क्या सुनाऊं? हाँ एक एक और शब्द है जो मैं ना सुनाना चाहती हूँ। वो मैंने दिल से बड़ा you know prepare किया था। <clears throat> Prepare भी नहीं मतलब मुझे ना एक पल्लवी आंटी है यहाँ पे। हाँ पल्लवी आंटी का भी मैंने सत्संग सुनाना था। बट I think बहुत सारे सत्संग हो गए हैं, बहुत टाइम हो गया है। अ, चलो ये लास्ट सत्संग मैं उनका भी सुनाती हूँ और फिर मैं अपना वो वाला जो शब्द मैंने थोड़ी सी कोशिश की है मतलब प्रिपेयर कर मतलब गाने की, वो मैं आपको ज़रूर सुनाती हूँ। तो ये सत्संग ना पल्लवी आंटी का है और कुछ टाइम पहले ना आंटी का सत्संग होना था पेज पे। और जब पेज पे हमारे सत्संग होना था उनका तो हुआ ये कि आंटी के जो बेटा है ना कार्तिक, वो काफ़ी बीमार हो गया, हॉस्पिटलाइज था। सो, हम लोग सब उनके लिए ना अरदास करते थे कि वो सेवन इयर्स का है, बहुत छोटा सा बच्चा है और वो ठीक हो जाए बस। और एक दिन जिस दिन उनका I think seventh को उनका सत्संग होना था, तो पता नहीं मैंने ना गुरुजी ने मेरे मन में डाला कि ना आंटी को फ़ोन कर। तो मैंने ना आंटी को फ़ोन किया और मैंने हाल चाल पूछा और आंटी कहती मैं ना हॉस्पिटल में हूँ अभी कि कार्तिक के पास बैठी हुई हूँ, ऐसे ऐसे बहुत ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम है। I think आप सबने शायद परसों भी मैंने ना उस पर प्ले किया था जब आंटी आई थी लाइव, तब मैंने प्ले किया था। तो मैंने ना आंटी को ऐसे बोला, मैंने बोला आंटी आप ना टेंशन मत लो, क्योंकि आंटी बता रही थी कि डॉक्टर्स कह रहे हैं बहुत सीरियस प्रॉब्लम है, पता नहीं कैसे क्या होएगा। तो के हुए एंड गुरुजी की गद्दी उनके घर में ना तब उन्होंने सत्संग कराया था थर्टीएथ को तो शायद, तो वो उस टाइम से ना गद्दी उन गुरुजी की गद्दी उनके घर पे ही थी। तो मैंने आंटी को बोला कि ना आप ना चंदन का टीका लो और गुरुजी को लगाओ और बस कार्तिक को लगाओ, जितनी बारी भी आप लगाना चाहते हो ना, मतलब आप सेवन टू एट टाइम्स जितनी बारी दिन में आप लगा सकते हो आप लगाओ। एंड आंटी आंटी को मैंने पहले भी कहा था, क्योंकि आंटी की ना आइज़ की कोई प्रॉब्लम्स थी, तो मैंने आंटी को पहले भी चंदन के टीके के बारे में बताया था कि आंटी आप ज़रूर करना, बट गुरुजी ने तब शायद सेवा नहीं लेनी थी उनसे। तो फिर हुआ ये कि ना आंटी ने आ, मेरी बात, मतलब मैंने बोला नहीं आप घर जाओ और गुरुजी का चंदन का टीका लो, लगाओ और फिर देखो क्या होता है। तो और मैंने कहा, मैंने आंटी को कहा, मैंने बोला देखना आप ना लोहड़ी वाले दिन ना शुक्राना करोगे तो गुरुजी का, और लोहड़ी तक आप घर जाओगे कार्तिक के साथ और सब ठीक हो जाएगा और आप देखना खूब बहुत सारी ब्लेसिंग्स होंगी, गुरुजी कार्तिक को जल्दी से ठीक करेंगे। गुरुजी ने उस दिन मेरे मुंह से ये बात निकलवाई। एंड आंटी ने आ, मेरे को ना लोहड़ी वाले दिन फ़ोन किया।
लोहड़ी वाले फ़ोन किया, दिन फ़ोन किया और आंटी मुझे कहती है thank you Devanshi aunty. मैंने बोला, आंटी आप मुझे thank you क्यों बोल रहे हो? तो बस आप गुरु जी का शुक्राना करो क्योंकि जो कुछ भी करते हैं वो लाइफ में गुरु जी करते हैं, हम कुछ भी नहीं करते हैं। ये गुरु जी ने ही जो भी किया, मैं नहीं जानती गुरु जी ने क्या किया, बस आप गुरु जी का शुक्राना करो, आप मुझे thank you मत बोलो क्योंकि ये गुरु जी ही करते हैं। तो फिर आंटी ने बताया, कहती आपने उस दिन कहा था ना कि मतलब लोहड़ी वाले दिन शुक्राना करेंगे, तो कहती देखो आ, आपने उस दिन मेरे को चंदन के टीके की सेवा के बारे में बोला था करने को, और कहते जब से मैंने चंदन के टीके की सेवा की ना, अगले दिन से मतलब देखो इतनी सीरियस प्रॉब्लम थी, डॉक्टर्स भी हैरान हो गए, क्योंकि जब से आंटी कहती है जब से मैंने चंदन का टीका लगाना स्टार्ट किया उसको, और मतलब गुरुजी ने ऐसी ब्लेसिंग्स दी कि मेरा बेटे ने की जो स्वेलिंग थी वो गर्दन पे वो सारी ठीक होने लग गई, और मतलब सारे डॉक्टर्स हैरान परेशान कि ये हुआ कैसे है। तो ये तो गुरुजी कर रहे थे, ये गुरुजी की ब्लेसिंग्स थी, उनको ब्लेस करने का वे था कि गुरुजी मतलब किस तरह से मतलब you know bless करते हैं। और आंटी कहती कि मैंने ना इतने दिनों से बस यही कर रही हूँ, चंदन का टीका ही कर रही हूँ, और बाकी देखो सब चीज़ें भी लगती हैं जब उनकी you know उनकी ग्रेस हो, तो इसीलिए जब भी हम कोई मेडिसिन भी खाते हैं ना, उनके चरणों में रख दिया करो कि गुरुजी आप इस दवाई को, मेडिसिन को ब्लेस करो, क्योंकि आप ब्लेस करोगे तभी वो दवाई हमें भी लगेगी, है ना। नहीं तो कितनी हम वैसे मेडिसिन खा लेते हैं, थोड़ी देर में पेन आ, आता है जाता है आता जाता है, यही लगा रहता है, हमें खानी पड़ती है। पर जब गुरुजी ब्लेस करेंगे तो वो देखो वो मेडिसिन आपको किस तरह से आपको you know side effects भी नहीं होंगे और गुरुजी ब्लेस करेंगे। सो ये चीज़ है। तो आंटी ने ऐसा किया और उस दिन आंटी ने मुझे कहते आपने कहा था ना लोहड़ी वाले दिन शुक्राना करेंगे, कहती सच में मतलब आज हम दिल से <clears throat> शुक्राना करते हैं। और मैंने और आंटी ने मिलके शुक्राना किया गुरुजी का, और मैं बहुत इमोशनल हुई। आंटी ने मुझे इतनी सारी ब्लेसिंग्स दी, इतनी सारी ब्लेसिंग्स दी ना, मतलब मेरे को ऐसे लगा गुरुजी ने तो मुझे लोहड़ी गिफ्ट दे दिया आंटी के थ्रू, कि मतलब मैं ऐसे गुरुजी बोल रही, गुरुजी को बोल रही थी गुरुजी मेरी लोहड़ी भी लाओ, मेरी लोहड़ी भी लाओ, और देखो गुरुजी ने उस सत्संग के थ्रू मुझे लोहड़ी मेरी ब्लेस कर दी। और सच में मैं बहुत इमोशनल हुई कि वाह गुरुजी, मतलब सच में एक वो कितना परेशान था बच्चा, मतलब इतनी तकलीफ़, इतनी दिक्कत थी, और गुरुजी ने सिर्फ चंदन के टीके से उसको किस तरह से ब्लेस किया। और कार्तिक ने ना ऐसे बोला था कि ना गुरुजी को कि गुरुजी मैं ना एक दिन और रहूँगा हॉस्पिटल में, तो फिर आंटी ने बताया, तो फिर क्या हुआ कि अगले दिन मतलब जब डॉक्टर्स कहते हैं, जब तूने अपने गुरुजी को बोल ही दिया है कि आ, आ, तू एक दिन और रहेगा तो बस फिर अब छुट्टी, अब अगले दिन, और देखो अगले दिन उनको छुट्टी मिल गई। पर ये है कि अभी भी थोड़ी ना उसको थोड़ी दिक्कत परेशानी आ रही है, बट लेकिन हम सब अगर उसके लिए अरदास करेंगे तो आप प्लीज़ उसके, उस बच्चे के लिए अरदास कीजिएगा। इनफैक्ट सबके लिए अरदास कीजिएगा कि गुरुजी सबको बहुत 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 ब्लेस करे, क्योंकि ना जाने पता नहीं किसके दिल की दुआ कब लग जाए, गुरुजी कब किसकी बात सुन ले। वैसे तो सुन, सुनते सबकी हैं, बट कई बार ऐसे लिखा होता है ना, हमारी एक जो कर्मों वाली डायरी होती है, या अब जो भी आप कुछ कह रहे हो कि <clears throat> गुरुजी ही करते हैं सब कुछ, हर चीज़ गुरुजी करते हैं। और उसमें लिखा होता है कि एक कई बार पेज एम्प्टीज भी होता है ना, पता नहीं उस पेज में किसकी दुआ <laughs> कबूल हो और you know हमारे लिए वो ब्लेसिंग बन के आए। सो आप सबके लिए बस सरबत दा भला मांगो, सबके लिए दुआएँ करो कि इस गुरुजी सबको बहुत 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 ज़्यादा ब्लेस करें। सबसे पहले हेल्थ ब्लेस करें, क्योंकि हेल्थ से बड़ी और कोई चीज़ नहीं है हमारी लाइफ में। हम हेल्दी रहेंगे, हम you know स्वस्थ रहेंगे। सो यही चीज़ है कि गुरुजी किस तरह से हमारा, क्या बोलें, गुरुजी हमें ब्लेस करते हैं, गुरुजी हर चीज़ का ख्याल रखते हैं। और पता नहीं मैं क्या क्या बोली जा रही हूँ, I don't know, एकदम से पता नहीं गुरुजी क्या बुलवा रहे हैं, मुझे कुछ नहीं पता, I don't know. बस गुरुजी का शुक्राना, जो जो वो बुलवा रहे हैं, जो जो वो सबको मैसेज देना चाह रहे होंगे, आज मैं वही बातें बोल रही हूँ। बस यही कहूँगी आप प्लीज़ सबके लिए प्रेयर कीजिएगा कि गुरुजी सबको बहुत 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 ज़्यादा ब्लेस करें, है ना। और बस अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी महाराज का। एंड I think मैंने बहुत टाइम ले लिया आप सबका, है ना। बट हम गुरुजी का जब गुणगान करने लगते हैं ना, हमें पता ही नहीं चलता कि कितना टाइम हो जाता है। मुझे तो सच में नहीं पता चल जाता कि मतलब अब तो गुरुजी ने मुझे अपनी संगत में, मेरी कितनी आ, आ, प्यारी प्यारी संगत है, मतलब कोई दीदी बन गई है, है ना, कोई मेरी मम्मा की तरह है, मुझे ऐसे ऐसे इतनी प्यारी प्यारी आंटियों से बात कराते हैं गुरुजी। <laughs> और गुरुजी मुझसे मतलब इतनी सारी ब्लेसिंग्स देते हैं और हम सत्संग शेयर करते रहते हैं। और देखो गुरुजी ने मेरी लाइफ को ऐसे पलट दिया है कि अब मैं <clears throat> you know इधर उधर की बातें भी होती है ना, मैं नहीं करती, मेरी बातें सिर्फ गुरुजी के बारे में होती हैं। जब हम गुरुजी के बारे में बातें कर रहे होते हैं तो देखो पॉजिटिविटी ही होती है, है ना, पॉजिटिविटी पॉजिटिव ऑरा ही होता है हमारे आसपास और हम पॉजिटिविटी ही स्प्रेड करते हैं। गुरुजी उस टाइम पे भी हमारा कल्याण कर रहे होते हैं। सो बस ये है कि हमेशा खुश रहो, पॉजिटिव रहो। और क्योंकि गुरुजी कहते थे you know हमारे अंदर जो होगा ना, हम वही औरों को देंगे।
है ना? सो, अपने अंदर का जो भांडा है ना हाँ एक और ब्यूटीफुल लाइन है। पता नहीं अभी एंड एंड में देखो गुरुजी क्या है वैसे सच में। पहले स्टार्टिंग में मुझे इतना कुछ कुछ याद नहीं आ रहा था पर अब देखो गुरुजी एंड टाइम में मुझे कितना कुछ याद दिला रहे हैं कि ये भी बोल ये भी बोल ये भी बोल। <clears throat> एक ना सुंदर सी लाइन है आ, सुंदर सी भी लाइन गुरबानी की लाइन है। गुरबानी की लाइन है जपजी साहिब के पार्ट में। उसमें है कि परिये मत पापा के संग ओ नहीं नहीं सॉरी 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 एक सेकेंड एक सेकेंड क्या था? परिये हथ पैर तन दे परिये हथ पैर तन दे पानी तो हाँ ओके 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 अब मैं आपको बताती हूँ। <clears throat> हाँ क्या अंकल कह रहे हैं? संगत जी से कुछ कहना चाहते हो? कहो, कहते रहो। ओके अंकल बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं। मैं अभी बाद में पढ़ती हूँ। मैं लाइन भूल जाऊँगी। मुझे याद आ गई। <clears throat> हाँ वो गुरबानी पाठ की लाइन ये है। <clears throat> एक सेकेंड मेरा गला। <clears throat> परिये मत पापा के संग, वो तोपे, नहीं, यार। हाँ इसी इसी से पहले वाली लाइन है यार शिट तो ये हथ पैर परिये हथ पैर तन दे, पानी तोते उतरस के मूत पलीती कपड़ होए, दे साबुन नहीं हो तोए। परिये मत पापा के संग, ओ तोपे नावे के रंग। यस याद आ गई। इस लाइंस में गुरुजी ने मुझे ये समझाया था कि देखो हमारे हाथ पैर जब गंदे होते हैं, है ना, हमारा शरीर गंदा होता है, हम उसको पानी से धोते हैं। बिल्कुल, है ना, हम नहाते हैं, हम अपने आप को साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करते हैं। और देखो जब और अगली, उसकी अगली लाइन में था, जब हमारे कपड़े गंदे होते हैं, हम उसको साबुन से मल मल के you know ऐसे रगड़ रगड़ के ऐसे धोते हैं कि हमारे कपड़ों से वो मिट्टी जो पलीत होती है, वो सब कुछ उतर जाए। बट जो हमारे अंदर के होता है, हमारे अंदर जो मैल होती है, उसको कैसे धोएँ हम? गुरु जी कहते हैं, उसको कैसे धोना? क्योंकि वो साबुन से तो धुलने नहीं वाली, पानी तो हम डाल नहीं सकते अपने अंदर कि वो जो धुलेंगे। वो किस तरह से धुलेंगे? भगवान का नाम लेके धुलेंगे। जितना हम उनसे करीब you know जाएँगे, उनके पास, उनकी बातें करेंगे, उन, उनके साथ जुड़ेंगे, उनका उनका सिमरन करेंगे, वो जो हमारे अंदर की मैल है ना, वो ऑटोमेटिकली वो धुलती जाएगी, वो प्योरीफाई करेंगे हमें। एंड uh, ये इतनी ब्यूटीफुल लाइंस थी कि मतलब uh, मुझे तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगती हैं इस पार्ट में ये लाइंस ना कि मतलब हमें अपने अंदर के जो पा अपने अंदर की जो मैल है ना उसको हमें धोना है।
और वो ऐसे नहीं धुलेगा धुलेगा। वो आप सत्संग, सेवा, सिमरन करो, गुरु जी का नाम लो, जिनको भी मानते हो आप, उनको मानो, है ना? कई माता रानी को मानते हैं, कई आ, आ, क्या कहते हैं, साईं बाबा को मानते हैं। बट सब एक ही बात बोलते हैं कि हमें अंदर से एक अच्छा you know what कि हमें अच्छा इंसान बनना है। अच्छा इंसान बनना है ह्यूमैनिटी हमारे अंदर होनी चाहिए। जब हमारे अंदर ह्यूमैनिटी होएगी तो हम ऑटोमेटिकली you know what Guru ji हमें स्पिरिचुअल पाथ पे और आगे लेते जाएँगे। सो, ये ये बातें थी। ऐसे गुरुजी बहुत छोटी छोटी बातें गुरबानी के थ्रू मेरे को बहुत समझाते हैं। बहुत सारी ऐसी बातें हैं। गुरुजी जो गुरुजी बातें बोलते हैं ना वो सारी गुरबानी में गुरुजी मुझे <laughs> पढ़वाते हैं और सुनवाते हैं और समझ समझ मतलब समझने की भी मैं कोशिश मतलब को, कोशिश मैं नहीं गुरुजी ही समझवाते हैं क्योंकि उन्हीं को पता है कि वो हमारे आंसर्स होते हैं है ना? बस इसके साथ मैं आज का भी सत्संग I think two hours हो गए हैं है ना? तो गुरुजी ने गुरुजी देखो पहले मुझे सुबह से डर लग रहा था मैं क्या क्या बोलती रहूँगी पर लेकिन गुरुजी ने सत्संग सुनवाते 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 सुनाते पता नहीं कौन कौन से सत्संग सुनाए हैं कि मुझे भी नहीं याद। गुरुजी का बस शुक्राना। आज आंचल दीदी ने यही मेरे को कहा था कि गुरुजी अपने आप ही करवाएँगे। अपने आप ही करवाएँगे, टेंशन मत ले। और सच में हम हर बात गुरुजी का जो सत्संग होता है, गुरुजी खुद ही करवाते हैं और खुद ही बुलवाते हैं। मेरे पास बहुत सत्संग बहुत सारे हैं, बट वही चीज़ है, किस किस सत्संग से किसको कौन सी ब्लेसिंग मिलनी है, ये गुरुजी ही जानते हैं। तो गुरुजी आज मुझसे वही बुलवा रहे होंगे। पता नहीं उनमें से कितने आपके you know answers होंगे उसमें I don't know. बस गुरुजी उन सत सत्संग के थ्रू आपको बहुत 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 ज़्यादा ब्लेस करें। यही मेरी गुरुजी से अरदास है और आप हमेशा खुश रहें सब। और बस जाने से पहले <clears throat> मैं वो एक लास्ट शब्द सुनाती हूँ। मेरा बहुत मन है सुनाने को। बस बस मैं आपसे पाँच मिनट और, इसके बाद मैं अपना वाइंड अप करूँगी। सिर्फ़ पाँच मिनट और। आ, पहले मैं कवर कर लेती हूँ। अपना हेड क्योंकि शब्द है ना तो इसलिए। ओके। एक सेकेंड बस।
ये है, बहुत ही प्यारा शब्द है, माधो। हम ऐसे तू ऐसा। बहुत सुंदर शब्द है और इसकी कुछ ही लाइंस मतलब दो तीन लाइन ज़्यादा नहीं, दो तीन लाइंस ही मैं आपको सुनाऊंगी। एक्चुअली गुरुजी को सुनाना चाहती हूँ मैं, तो बस इसलिए गुरुजी को सुना रही हूँ और आप सब संगत को भी। वाहिगुरु जी, वाहिगुरु जी, वाहिगुरु जी, वाहिगुरु जी, वाहिगुरु जी, वाहिगुरु जी, वाहिगुरु जी। हम पापी तुम पाप खंडो, हम पापी तुम पाप खंडो, निको ठाकुर जैसा, निको ठाकुर जैसा। माधो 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 हम ऐसे तू ऐसा, माधो हम ऐसे तू ऐसा। हम पापी तुम पाप खंडो, हम पापी तुम पाप खंडो, निको ठाकुर जैसा, निको ठाकुर जैसा। माधो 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 हम ऐसे तू ऐसा, माधो हम ऐसे तू ऐसा। हम मैले तुम उजल करते, हम मैले तुम उजल करते, हम निर्गुण तू दाता, हम निर्गुण तू दाता। माधो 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 हम ऐसे तू ऐसा, माधो हम ऐसे तू ऐसा। हम मूरख तुम चतुर सयाने, हम मूरख तुम चतुर सयाने, तू सर्व कला का ज्ञाता, तू सर्व कला का ज्ञाता। माधो माधो मा माधो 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 हम ऐसे तू ऐसा, माधो हम ऐसे तू ऐसा, माधो हम ऐसे तू ऐसा। शुक्राना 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 गुरु जी। बस अब और मैं आपको क्या सुनाऊं आज के लिए। I think आज गुरुजी ने मुझसे बहुत सारे सत्संग शेयर करवाए। बहुत बहुत अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी महाराज का एंड आप सबका भी जो आप मुझे इतनी टाइम से सुन रहे हो और you know इतने सत्संग को आपने प्यार से सुना और I know आप कमेंट्स भी कर रहे थे अभी जो मैं बाद में देखूँगी और ज़रूर रिप्लाई करूँगी। एंड uh, बस बहुत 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 शुक्राना। और सत्संग सुनाते वक्त मुझसे कोई भूल चुको हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। सॉरी गुरुजी, अगर मैंने आपकी शान में, वैसे हमें, हम जितना आपके लिए आपकी शान में बोले उतना कम होता है, बट थोड़ी बहुत जो भी आप बुलवाना, बहुत बहुत शुक्राना आप सबका। एंड गुरुजी अनंतम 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 शुक्राना। हमेशा बस अपने बच्चों का साथ बस ऐसे ही बनाए रखना और सबको बेअंत ब्लेस कीजिएगा और सबकी लाइफ में ढेर सारी हैप्पीनेस हो और हेल्थ हो और आप सब संगत आपसे जुड़े, बहुत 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 ज़्यादा प्यार करें आपको और अपना बना लें और बस और बस ऐसी हम पॉजिटिविटी स्प्रेड करते रहे you know कि जो डिवाइन ऑरा है, जो अभी फील कर पा रही हूँ मैं, इस चीज़ को भी you know और बस गुरुजी सबको बहुत ज़्यादा ब्लेस करें। मैं बस शुक्राना, बहुत बहुत ज़्यादा शुक्राना। Thank you so much संगत जी। एंड गुरुजी ने आज्ञा दी तो हम फिर ज़रूर सत्संग करेंगे। मैं ज़रूर अपने और बहुत सारे, अभी इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे सत्संग हैं जो मैंने शेयर ही नहीं किए, पर गुरुजी शायद अभी उनका टाइम नहीं होगा, तो गुरुजी नेक्स्ट टाइम ज़रूर मुझसे वो सत्संग ज़रूर शेयर करवाएं। एंड टिल then आप सबके लिए बहुत सारी blessings and love, and Guruji आप सबको बहुत सारी खुशियाँ बख्शे, हेल्थ बख्शे, एंड गुरुजी आपको you know बस आप सब डायरेक्ट कनेक्शन बनाइए गुरुजी के साथ, कोई मीडिएटर ना बनाइए प्लीज़। You know हम सब बच्चे बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड हैं। बहुत सारी संगत बोलती है कि आप बहुत ब्लेस्ड हो, you know what, आप गुरुजी के साथ बहुत क्लोज हो। Uh, मैं आपको अगर पर्सनली बत, बात बताऊं, गुरुजी सबके बहुत ज़्यादा क्लोज हैं, सबके बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। बस हमें you know what, ये कम्युनिकेशन गैप है, uh, हम कम्युनिकेट नहीं कर करते। You know जिस तरह से कोई भी रिलेशनशिप हो, रिलेशनशिप कैसे चलता है जब दोनों साइड से कम्युनिकेशन हो, है ना। वन साइड कम्युनिकेशन के साथ नहीं होता। जब हम you know what, वो रब तो बैठे ही हैं हमें ब्लेस करने के लिए, हमें हमारे क्वेश्चंस के आंसर्स देने के लिए, पर क्या हमारे पास टाइम है कि हम उनसे बात करके अपनी you know दिल की बात बोलें? जब हम उनके लिए टाइम निकालेंगे, वो हमारी बातें को, बातों का जवाब भी देंगे। सो प्लीज़ आप अपना डायरेक्ट कनेक्शन गुरुजी के साथ बनाइए एंड अपनी लाइफ की जो भी प्रॉब्लम्स हैं किसी को भी बताने की ज़रूरत नहीं है, बस गुरुजी के साथ जुड़ो, गुरुजी को बताओ एंड गुरुजी अपने आप उसको सॉल्व आउट कर देंगे। And because he knows the best, he knows everything, उनको पता है कि आपको किस तरह से क्या ब्लेसिंग देनी है। सो आप उनके साथ अपना डायरेक्ट रिश्ता you know बहुत इतना स्ट्रांग बना दो कि कोई आपके और आपके रब के बीच में ना आए। You know बस यही कहना चाहूँगी मैं आप सबसे कि आ, बाकी गुरुजी आप सबको बहुत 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 ज़्यादा ब्लेस करें। यही मेरी अरदास है कि गुरुजी आप सबको अपने चरणों से जोड़ना हमें, और हमें अब से हम कभी हमें you know खुद से दूर मत करना। हमारा हाथ आप कस के टाइटली पकड़ लो कि बस आपकी ब्लेसिंग्स को हम ऐसे ही सबके साथ शेयर करते रहें, ताकि you know what blessings हम शेयर करते हैं वापस, इनफैक्ट उससे टेन टाइम्स हमको वापस मिलती है ब्लेसिंग्स। सो शुक्राना गुरुजी। बस अब आप सबसे मैं आज्ञा लेना चाहूँगी क्योंकि बहुत टाइम हो गया है। सो अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी महाराज का। एंड बस Thank you संगत जी सो मच। आप सबके कमेंट्स अभी देखूंगी और ज़रूर रिप्लाई करूंगी। बहुत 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 शुक्राना। जय गुरु जी।